ये टॉपिक वैसे तो अभी नहीं पढ़ाना था, शुरुआत के छः सात क्लास है, लेकिन मैंने कहा कि अगर हमने सीरीज स्टार्ट किया है रेशनल नंबर तो आगे इसको थोड़ा सा बता देते हैं। बताइए, जवाब दीजिए वन में। One upon three and one upon seven के बीच कितनी रेशनल नंबर होंगी? जल्दी करें। फाइव रेशनल नंबर, नाइन, जीरो या इन्फिनिट अनंत। वेरी गुड, बहुत अच्छा। सलमान खान, कोमल तिवारी, प्रणव, अन्वी शर्मा, वेरी गुड। किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में साथियों अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। आपका करेक्ट आंसर डी वाला हो जाएगा, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। पिछली क्लास में हमने देखा था कि दो व तीन के बीच पांच परिमेय संख्या कैसे निकालते हैं या दस परिमेय संख्या कैसे निकालते हैं, ये देखा था कि नहीं? यस, सभी ने देखा था, ठीक है। तो आज जो क्वेश्चन होगा थोड़ा अलग, आज भिन्न के रूप में होगा। यानी कल हमने पूर्ण संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालना सीखा था, आज हम अपूर्ण संख्याओं के बीच में देखेंगे। ये कक्षा आठ की एनसीईआरटी का सिलेबस है जो ये अभी दिखा रहे हैं। आप कहोगे शुरू में काहे कक्षा आठ ले आए, कुछ वजह है, बाद में बताऊंगा। देखो आसान है, बहुत आसान है, नहीं आएगा तो बाद में फिर बताऊंगा इसको। किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, ये आपको याद रहना चाहिए। ओके, चलिए, तो दो बटा पांच पहले ऐसे लिख लेंगे दोनों भिन्न, इसमें हर बराबर है संयोग से, हर आपको बराबर नहीं करना है। अगर हर बराबर है तो क्या करते हैं जानते हो? एक काम करेंगे, एक काम करोगे का पता है, देखो साथियों, अगर हर बराबर होता है तो हम एक जो साधारण सा नियम है पहले उस पर बात करेंगे जो बहुत आसान है। जितनी परिमेय संख्या निकालनी है उससे एक अधिक, पांच निकालनी है तो एक अधिक कितना होगा, छह ना, छह से ऊपर नीचे गुणा करेंगे। थोड़ा अलग कलर ले लो इसको, ऊपर नीचे गुणा करेंगे छह से, तो छह दूना बारह और पांच छंग तीस, इसमें भी छह से गुणा, छह त्रिक अठारह, पांच छंग तीस। यहां पे समझना, ये सबसे आसान वाला तरीका है, अभी और भी बताऊंगा। अब हमें क्या करना है बच्चों, अब हमें इसके बीच में पांच परिमेय संख्या निकालनी है, इन दोनों के बीच में हो जाएगा कि नहीं बताओ? हम्म, बारह बटा तीस व अठारह बटा तीस के बीच पांच परिमेय संख्याएं। बस लिख देंगे नीचे, लिख लो, देखो आसान है। आओ चलो देखो, थोड़ा छोटा कर दो इसको, आसान है। देखिए ये पहला वाला इसको एक छोर पे लिख दो, दूसर का वाला एक छोर पे, इसके बीच में हमें पांच परिमेय संख्याएं लिखनी है। साथियों बारह के बाद तेरह आता है ना, तो बारह बटा तीस के बाद क्या होगा? तेरह बटा तीस पहली परिमेय संख्या, चौदह बटा तीस, पंद्रह बटा तीस, सोलह बटा तीस, सत्रह बटा तीस। इस तरीके से ये पांच परिमेय संख्याएं हो जाती हैं। किसी को कोई डाउट है तो कमेंट करिए। रोहित कुमार बहुत बहुत धन्यवाद, ढेर सारा thank you. Vikas Maurya, Mohammad Hasan, Sushil Kumar Yadav, Shubhi Mishra, Janardan Prasad, बहुत अच्छा बाबू, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए ये बैच यूट्यूब पर टोटल फ्री पढ़ाएंगे, आपको कोई पेमेंट की जरूरत नहीं है, कोई कोर्स नहीं लेना है, बस आपको डेली लाइव आना है। अगर लाइव नहीं आओगे तो बाद में वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेगा, सारा वीडियो नहीं मिलेगा। हो सकता है बीच बीच का आपको मिल गया चार छः दस वीडियो, तो बीच बीच के पार्ट गायब रहेंगे तो क्या करोगे, इसलिए डेली आओ। सभी को समझ में आ गया तो एक बार हाँ बोल दो फटाफट। जिनको नहीं आया वो नहीं, नो बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अभी और तीन चार एग्जाम्पल बताएंगे। अगर दो परसेंट भी आ गया तो बहुत खुशी की बात है, बाकी नाइन्टी एट परसेंट तो आ ही जाएगा, जाओगे कहाँ, आएगा। चलिए ठीक है, एक चीज और बताऊं यहाँ पे, क्या क्या ये सही है? एक बार आप कैलकुलेटर से थोड़ा सा इनको चेक करके देखिए। आइए थोड़ा सा हम आपको यहाँ पे कुछ चेक करके दिखाता हूं। आप ये करो एक काम, बारह को आप तीस से भाग करो पहले। बारह को जब तीस से भाग करोगे बच्चों तो ये जीरो पॉइंट फोर आएगा लगभग समथिंग, ठीक है। और अठारह को तीस से भाग करिए, हम ये दिखा रहे हैं कि ये सही भी है कि बस ऐसे हो ही गया, ये जीरो पॉइंट छह आएगा लगभग, यानी चालीस पैसा और साठ पैसा के बीच में ये सारे मान होने चाहिए। हाँ, लिखने में बड़का ही नहीं है, आने भी चाहिए इनके बीच में। चलो देखो है कि नहीं। तेरह को तीस से भाग करो भैया, तेरह को तीस से भाग करोगे जीरो पॉइंट फोर थ्री आएगा, यानी तिरालीस पैसा। सत्रह को तीस से भाग करिए जीरो पॉइंट पाँच छः, यानी लगभग छप्पन पैसा। क्या देखा आपने? ये चालीस पैसा और साठ पैसा के बीच में तो आ रहा है ना। अगला को भाग करके देखो, चौदह को तीस से भाग करिए जीरो पॉइंट चार छः आएगा। देखो इतना टाइम नहीं है कि मैं इसको भाग दूं, लंबा वाला टाइम लग जाएगा। मिस्टर रॉकी समझ में आ रहा है? कमल ठाकुर आ रहा है? पिंकी राव, शुभी मिश्रा, प्रगति पांडे, ठीक है, आ गया समझ में। तो हम ये आपके संतुष्टि के लिए इसको नीचे कर रहे थे, इसको आपको नहीं करना है पेपर ऊपर में, मतलब कहीं भी, ठीक है। वैसे देखिए ये कंसेप्ट है, एक बात याद रखिएगा, अगर बहुत अच्छी बिल्डिंग बनानी है तो नींव बराबर होनी चाहिए, अगर नींव ही गड़बड़ है तो बिल्डिंग नहीं चलने वाली है। वैसे अगर आपको कोई भी एग्जाम क्रैक करना है, अगर आपका कंसेप्ट नहीं सही है तो मैथ में कभी अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। ट्रिक नहीं लगेगी जब तक बेसिक नहीं आता है। याद रखिए, अगर किसी का घर आपको पता है, किसी का घर आपको पता है फलाने गांव फलाने जगह है, तो तुम रोड से ना जाके खेतारिया खेतारिया भी जा सकते हो, लेकिन तुम्हें पता ही नहीं कि जाना कहाँ है तो जाओगे किधर से। तो वैसे बेसिक जो होता है वो आपको एक मेन पॉइंट बताता है, उसके बाद ट्रिक लगा सकते हो। आइए दूसरे एग्जाम्पल पे चलते हैं। चलो बहुत अच्छा बाबू, वेरी गुड। चलो सेकंड एग्जाम्पल, हल। सबसे पहला फर्स्ट फ्रैक्शन ऐसे लिखेंगे वह, फिर सेकंड फ्रैक्शन ऐसे थोड़ा दूर लिखेंगे, ठीक है, बढ़िया। आजकल बड़ा भूकंप भी आ रहा है, थोड़ा सावधान रहना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ वही मैं देख रहा था, कुछ खड़बड़ा रहा था। चलो इनके हर बराबर हैं, हर बराबर हैं तो क्या करेंगे, जितनी परिमेय संख्या निकालनी है उससे एक बढ़ा के ऊपर नीचे गुणा करेंगे। दस निकालनी थी तो हम ग्यारह से ऊपर नीचे क्या करेंगे, गुणा करेंगे। ग्यारह से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो thirty three upon seventy seven. आप समझना, हमें जो परिमेय संख्याएं निकालनी है दस ठू ना भैया, वो thirty three upon seventy seven and forty four upon seventy seven के बीच निकालनी है अब, ठीक है। चलो देखो समझो, इसको मिटा दो।
ऐसे लिखो, इतना व इतना के बीच ग्यारह परिमेय संख्याएं। अब क्या करेंगे, एक साइड इनको लिख लो, स्टार्टिंग वाले को, एक साइड एंड वाले को लिखो भैया। दस ग्यारह लिखना, थोड़ा जगह रहनी चाहिए। Thirty seven three upon seventy seven, इधर लास्ट छोर पे हम लिखेंगे forty four upon seventy seven. हमें दस परिमेय संख्याएं लिखनी है, भूलना नहीं। हम्म चलो, तो पहली परिमेय संख्या क्या हो जाएगी साथी मेरे, thirty four upon seventy seven. दूसर की thirty five upon seventy seven. देखो थर्टी थ्री के बाद थर्टी फोर थर्टी फाइव ना, फिर thirty six upon seven seven. इनका यहाँ लाया भाई यार, बड़ा दूरी चला गया है, रिसियाना है का है लिया। तो ये हो गई आपकी दस परिमेय संख्याएं, गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः। अरे यार ये क्या हुआ है, अरे भगवान ये मेरा दिमाग कहाँ गया आज। रुको, उनतालीस के बाद में अभी और है यार, चालीस भी तो होगा। ऐसे लिख लेना आपका, मैं लिखूं फालतू जाने दो। उनतालीस के बाद चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस ना, छः है ना, ये चार और हो जाएगी। कौन कौन, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, ठीक है। ऐसे आगे चालीस बटा सतहत्तर, इकतालीस बटा सतहत्तर, बयालीस बटा सतहत्तर, तिरालीस बटा सतहत्तर, फिर हो जाएगा टोटल। ठीक है, कोई डाउट किसी को नहीं ना? भूपेश चतुर्वेदी बहुत अच्छा, very good. Preeti साठ क्रिएटर welcome. Vinita देव, देखो भैया थोड़ा तबीयत ना डिस्टर्ब है, फिर से जुकाम उखाम हुआ है, इसलिए वो एनर्जी नहीं दिख रही होगी क्लास में, लेकिन फिर भी हमारी कोशिश है कि आपकी उम्मीदें पूरा हो। लिख लीजिए, आगे बढ़ें। तो सभी को समझ में आ गया तो एक बार हाँ बोलें कमेंट में, नहीं आया तो ना। बताइए, आया सभी को? एक बार सभी साथी हमारे बोलेंगे यस। अरे यस बोलने में शर्म लग रही तो वाई लिख दो, नहीं आया तो यन। फीडबैक आपका बहुत जरूरी है हमारे लिए।
और सभी बच्चे क्लास को शेयर करें, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। आपको आपके उसकी कसम है, उसको भी लेके आना क्लास में, मतलब एक और, आप तो आ ही रहे हो, एक और लेके आओ बस। अगर एक हजार पाँच सौ अस्सी बच्चे जुड़े हैं, ये एक एक लेके आएंगे तो ये दो हजार प्लस हो जाएंगे ना, और वो भी एक एक को करेंगे तो फिर ये संख्या नहीं रुकेगी। जैसे आज PVR Study में साढ़े पाँच लाख से अधिक सब्सक्राइबर और दस करोड़ से अधिक दर्शक हो चुके हैं, वैसे ये भी बढ़ेंगे लाइव में भी। हमसे लोग कहते हैं आपकी लाइव क्लास में बच्चे काहे नहीं आते हैं, हम कहते हैं वो तो मेरा प्यार है, नहीं आते बाद में आके डाउनलोड कर लेते हैं। लेकिन अब मैं ये थोड़ा प्यार कम कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा हो रहा है। चलिए क्या करेंगे, सबसे पहला नंबर लिखेंगे वह फिर सेकेंड नंबर नाइन अपान थ्री। इनके बीच में सात परिमेय संख्या निकालनी है। अभी हम सिर्फ वही सवाल करेंगे जिनके हर बराबर है, फिर हम वो भी बताएंगे, उसमें थोड़ा और एक स्टेप बढ़ जाता है जब इनके हर बराबर ना हो। देखो कैसे, पहले बराबर वाले में जितनी परिमेय संख्या निकालनी है उससे एक अधिक से हम ऊपर नीचे गुणा करेंगे। एट एट जा सिक्सटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। सेम प्रोसेस दोनों में करेंगे, कोई भेदभाव नहीं। नाइन एट जा सेवेंटी टू, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। अब इन दोनों के बीच में आठ परिमेय संख्या निकलेगी। ठीक है, किसी को कोई तकलीफ नहीं। चलो अब लिखो इतना, वा के बीच आठ परिमेय संख्याएं कैसे हो जाएंगी, काहे नहीं हो जाएंगी। लिखो पहला चौसठ बटा चौबीस, लास्ट स्टेप छोर पे बहत्तर बटा चौबीस, इनके बीच में क्या होगा, sixty five one twenty four, sixty six twenty four, कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच। इसी तरीके से सत्तर बटा चौबीस छः हो जाएगा, इकहत्तर बटा चौबीस सात हो रहा है क्या यार, हैं? ऐसा कैसे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हुआ। रुको थोड़ा इनको दूर करो, नहीं हो रहा है क्या पूरा?
कहीं छूट गया क्या? चौसठ, पैंसठ, छाछठ, सड़सठ, अठारह, उनहत्तर, ठीक है। सात हो रहा है कहाँ? गिनो भाई, गिनो गिनो गिनो, कुछ गड़बड़ा गया कहाँ कि आठ हो रहा है? दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात ही तो निकालना था यार, हमारा दिमाग कहाँ गया है? सात ही तो निकालना था, ऊपर सात ही तो है, हम आठ सोच रहे थे, काहे को सोच रहे हैं, यही तो गड़बड़ है। एक यही है, ठीक है। शिक्षा उपाध्याय बहुत अच्छा, गजेंद्र जी वेरी गुड, वंदना चौहान, पार्थ कुमार, ये बाबू यूट्यूब एजुकान हुआ था, वहां हिमांशी मैम मिली थी, जो आपने साठ वीडियो देखा है। अभी उसका लॉन्ग वीडियो तो मैं अपलोड नहीं कर पाया, आज तक टाइम नहीं मिला, एक साल से ज़्यादा हो गया। दो हज़ार बाईस में वो प्रोग्राम था, उसका दस मिनट का भी वीडियो है बातचीत का एक बड़ा सा, लेकिन कहीं पड़ा है आज तक अपलोड नहीं हुआ, केवल साठ वीडियो अपलोड हुआ है। दिखाऊंगा मैं बहुत जल्दी। मोनिका वर्मा, basic math का ही तो मिल रहा है। किसी को कोई डाउट नहीं ना, आगे बढ़े कर लेंगे ना ऐसे। तो इसको बहुत प्यार से देखें, एकदम एक एक अक्षर पकड़ पकड़ के। आपकी जिम्मेदारी है कि आप क्लास को लाइक शेयर करें, संख्या हमेशा हंड्रेड प्लस बनी रहे, सिर्फ आपको लाइक शेयर करना है बस। ये बैच हम यूट्यूब पर टोटल फ्री पढ़ाएंगे। ऐसे बच्चे जो पाँच सात सौ जमा करके कोर्स नहीं ले पा रहे हैं वो फ्री पढ़ें, लेकिन वो बच्चे कुछ तो करें। दुनिया में कुछ फ्री नहीं मिलता, याद रखना, कुछ नहीं फ्री मिलता है, पानी तक नहीं फ्री मिलता, नमक नहीं फ्री मिल रहा है, और क्या चाहिए तुम्हें? क्या लगता है कि तुम्हें यूट्यूब पर लोग फ्री पढ़ा रहे हैं? कोई फ्री नहीं पढ़ाता है, हम भी फ्री नहीं पढ़ा रहे हैं, ये भी फ्री नहीं जो देख रहे हो। कैसे पता है? यूट्यूब पे आप यूज करते हो, कहते हो यूट्यूब पे कोई पैसा देता है नहीं ना, आप कहते हो यूट्यूब पे फ्री पढ़ेंगे, यूट्यूब पे फ्री नहीं पढ़ते हो, कोई वीडियो फ्री नहीं यूट्यूब पे, कोई भी। जो आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो उसमें एड आते हैं, उससे कंपनियों की अर्निंग होती है और आपका जो डेटा होता है उसके माध्यम से आपको एड दिखाए जाते हैं। तो मेरी बात समझिए, जिसे आप लोग भी करिए जिससे ये चल सके। ये अलग तरह के क्वेश्चन है, ठीक है, अलग तरह के क्वेश्चन है। इसको कैसे करेंगे पता है? समझिए, इसमें एक स्टेप और बढ़ जाता है बस। वैसे अगली क्लास अभी साढ़े नौ बजे से आज है, बता देता हूं फिलहाल एक क्वेश्चन इस टाइप का। आ, नहीं तो आप एक काम करो, आप लोग प्रैक्टिस कर लो आज, अलग टाइप का ना करो। सौ अधूरे काम से अच्छा है एक पूरा काम कर लेना। आप इसको मत करिए, इसको आप घर से करना होमवर्क है, ये होमवर्क है, अलग तरीका का नहीं सही है। क्वेश्चन लिखिए और निम्न के बीच सात सात परिमेय संख्याएं बताइए। देखो किसके किसके बीच में, पहला आठ बटा तीन व सात बटा तीन, ए रुक यार, इन सब के बीच, इन सब के बीच में आप सात सात परिमेय संख्या निकालेंगे। होमवर्क है ये, होमवर्क है, इसे आप करेंगे खुद से, ठीक है, होमवर्क है, लोग प्रैक्टिस करेंगे। मुझे ये बताओ सबसे पहले ईमानदारी के साथ, बिल्कुल सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या क्या है बताइए। सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या। आज ओरल क्वेश्चन होंगे, कुछ लिखित क्वेश्चन होंगे, मजा खूब सारा आएगा। चलो, Alok Yadav, Sumit king of pen, Devendra, Anju Patel, Ruby Yadav, Jyoti, Mohini, Vicky, Priyanshu, Nitish. Telegram में मैं शेयर कर देता हूं, ऐसे कर लेंगे, शेड्यूल किए रहे होंगे ना आप, ठीक है। मैंने पूछा सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या, मुझे क्वेश्चन नहीं याद रहेगा इसके बाद, ठीक है, तो बताना मुझे क्या पूछे थे। अगला सवाल बताइए, बहुत अच्छा, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या, perfect square number is four, क्या है? फोर। अरे भैया फोर भी तो है कि नहीं, कहाँ? अरे वेरीफाई करने के लिए मैं बैठा रखा हूं बगल में। चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अगला क्वेश्चन एक छोटा सा और, सेकंड नंबर क्वेश्चन। चल भैया, क्वेश्चन नंबर पहला होगा खत्म, क्वेश्चन नंबर सेकंड ये बताइए कि अंडर रूट 199 ये करड़ी है या नहीं है, बोलो। चल भैया, करड़ी है या नहीं, हाँ या नहीं में जवाब दो फटाफट सेकंड में।
रागिनी प्रजापति का सही आंसर है। Princy Yadav very good, Pratiksha Kushwaha, Manisha Yadav, Suhana Babu, Babita Kumari, और एक अयोध्या नाम से भी कमेंट आ रहा है। अयोध्या हमारे खानदान में किसी का नाम भी था, दादा परदादा में। आज बता दे रहा हूँ तुम लोग को सीक्रेट। चलो पता नहीं वही आ गए हैं का। देखो इधर क्वेश्चन नंबर तीन है चार। बहुत अच्छा। पहला सवाल मैंने पूछा था कि सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जिसका आंसर है फोर। अगला, ये करड़ी है या नहीं है? तो ये करड़ी नहीं है, ओ सॉरी है, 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 है करड़ी, क्योंकि ये एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। प्रैक्टिस होगा, सिर्फ प्रैक्टिस। आज रेगुलर क्लास नहीं है, कॉन्सेप्ट नहीं बताऊंगा, आपसे पूछूंगा, रोज मैं बताता हूं, आज तुम बताओगे। <coughs> अच्छा ये बताओ, रोमन डिजिट यानी रोमन अंक जो डी है ना, इसका मान क्या होगा? बिना ऑप्शन के बताओ, बिना ऑप्शन के। आज तो स्टूडेंट की ऐसी हालत हो गई कंपटीशन की तैयारी करने वाले, अगर उनसे बाप का नाम भी पूछो तो कहते हैं ऑप्शन दीजिए, समझ रहे हो? तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। ऐसे आज एक बच्चे ने कॉल किया था और संयोग से फोन मैंने ही उठाया, तो मैंने कहा तुम्हारा क्या नाम है? तो कह रहा रुकिए आधार कार्ड देख के बताते हैं, समझ रहे हो? संगीता, शिक्षा उपाध्याय, मोहम्मद हसन, आ, काबेरी, इनका अगला नाम कठिन है। चलो भैया, तो डी का जो मान है वो होगा 500। कितना होगा? 500, 500। सबसे पहला जवाब जो दिया था उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत किया है तभी उन्होंने बताया है, और उनका नाम है इसमें प्रियांशु। दूसरे पर हैं तहसीन परवीन और पार्थ कुमार, <laughs> पूजा शुक्ला, वेरी गुड। चल भैया फोन नंबर में आ जाओ। <coughs> हालत ना थोड़ा थोड़ा डिस्टर्ब है, इसलिए आज मैं मेहनत नहीं करना चाहता हूं। चलो बताओ, एक मीटर में कितना सेंटीमीटर? बताओ। अरे सेंटीमीटर नहीं यार, मिलीमीटर। एक मीटर में कितना मिलीमीटर बताइए, जवाब दीजिए फटाफट। Ruby very good, Vandana Chauhan, Jyoti Saroj, बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। देखो भैया एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है ना। एक चीज जाना था कि ना, मिली सेंटी डेसीमीटर और डेका हेक्टो किलोमीटर, ये पूरी कहानी होत बस।
तो गिनते चलो, मिली सेंटी डेसीमीटर, हाँ कितना? एक हजार कि दस हजार कि सौ? बहुत अच्छा, वेरी गुड। कुछ लोग कंफ्यूजन में जी रहे हैं, कुछ लोग सौ बता रहे हैं, कुछ लोग एक हजार बता रहे हैं, कुछ लोग दस हजार बता रहे हैं। आज आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो और ना ही शेयर किए हैं बहुत से बच्चे। मैंने पहले प्रॉमिस किया था आपसे, प्रॉमिस करवाया था। इसका आंसर एक हजार होगा, वन थाउजेंड, ठीक है। कुछ दिमाग लगाना है तो लगा लो, एक हजार होगा ना? बताइए जी सर, एक हजार होगा पक्का ना? यहाँ मैं वेरीफाई करने के लिए बैठा हूँ, अगर गलती हुई किसी क्वेश्चन में जिम्मेदारी इनकी, पक्का नहीं नहीं, पक्का जिम्मेदारी आप ही की। आज आठ नंबर है क्लास। तो ये क्या है बाबू भैया, ये आठ नंबर क्लास है। आप देख रहे हैं विंटर बैच का प्रैक्टिस सेट, विंटर बैच का प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं, और सिर्फ सेट देखना, मुझे मत देखना। और ये बैच यूट्यूब पे फ्री होगी, टोटल लाइव फ्री होगी, मैंने आपको पहले बता दिया है। लेकिन आपका ये काम है दो ठीक, इसको आपको करना पड़ेगा। इसको पहले लगाना था बट मैं लगाया नहीं था। और एक चीज़ और है इसमें सबसे बड़ा खतरनाक शर्त कि ये आप सिर्फ लाइव देख पाओगे। लाइव क्लास एंड होने के बाद वीडियो डिलीट कर दिया जाएगा, यूट्यूब पे प्राइवेट रहेगा, पाओगे नहीं, कभी नहीं पाओगे। इसलिए रात नौ बजे से नौ बजकर चालीस मिनट के बीच डेली लाइव आओ अगर सीखना है। फ्री पढ़ाऊंगा इसमें, पूरा अच्छे से ढंग से कंप्लीट कोर्स कराऊंगा, पूरा फ्री, यानी आपको दो हज़ार रुपये साल भर के जमा नहीं करने होंगे। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, कितना क्वेश्चन हुआ था भाई, कितना बार आओ गुरु जी बताओ जल्दी बताओ फटाफट, फिर काहे बैठना बोलो ना। पांच नंबर, चलो बताओ, ये बताइए कि अट्ठाईस सौ का पच्चीस परसेंट कितना होगा? जल्दी फटाफट कमेंट करिए पांच सेकंड के अंदर, जिनको लगता है मुझे मैथ आती है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। हमारे पास में जो बच्चे बैठे हैं वो तगड़ है, वो ऑप्शन ले लो छह सौ। हमारे टीम के लोग अब तगड़ हो चुके हैं। चल भाई छठा नंबर, बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसका आंसर आएगा सेवन हंड्रेड। भाई देखो ऐसे दिमाग लगाओ, छोटा सा दिमाग लगाओ ऐसे, पच्चीस परसेंट, पच्चीस चौका सौ ना, तो ऐसी कोई गिनती सोचो जिसके चौका क्या हो, अट्ठाईस सौ, तो सात सौ चौका अट्ठाईस सौ। एक चीज और बताओ, अच्छा चलो अट्ठाईस का पच्चीस परसेंट कितना होगा वो? हाँ? अट्ठाईस का पच्चीस परसेंट कितना होगा?
बहुत आसान है, देखो मैं तरीका बता देता हूँ, क्योंकि हमारे लड़के ना, कुछ लड़के नहीं होते, वो लड़कों के माँ बाप होते हैं, और कुछ तो दादा परदादा बन गए, और कुछ लोग तो अभी इंतजार कर रहे हैं, जैसे मैं दिनेश भाई। देखो यहाँ पे कैसे निकालते कैसे हैं बता देता हूँ, छोटा सा। अट्ठाईस सौ जो भी संख्या रहेगी उसको गुणा का चिन्ह लगा के लिखोगे, जितना परसेंट निकालना रहेगा उसको लिखोगे, और नीचे सौ से करोगे भाग, ठीक है। उसके बाद आप जितना जीरो रहेगा नीचे दो जीरो से दो जीरो, इधर से दो से दो काटोगे आप। अट्ठाईस का क्या करोगे, पच्चीस में करोगे गुणा। अब पच्चीस अट्ठे होता है दो सौ, दो सौ का जीरो हासिल आया बीस, पच्चीस दूना पचास, पचास बीस सत्तर होएगा सात सौ। आया समझ में? किसी को कोनो तकलीफ, दुख दर्द? अरे मतलब क्लास में, बाकी तो आप लोगों का महाभारत चल ही रहा है जिंदगी में। आरती सिंह बहुत अच्छा, very good. Mathematics short trick जी सर बहुत अच्छा। पूजा शुक्ला, पुरानी क्लास नहीं मिलेगी, उसके लिए पुनर्जन्म लेना पड़ेगा। मैं ऐसे झूठे थोड़ी प्रॉमिस करता हूँ। एक प्रॉमिस उससे किया था जो भाग गई, एक प्रॉमिस तुमसे किया हूँ, तो मैं प्रॉमिस नहीं तोड़ता कभी, ठीक ना। पुरानी क्लास नहीं मिलेगी। मैंने कहा ना कि अगर लाइव आओ डेली, हाँ जो बच्चे डेली लाइव आएंगे रेगुलर आने लगे तो उनको पिछली क्लास एक बार मिल जाएगी। आप व्हाट्सएप मैसेज करिएगा, अपनी ईमेल आईडी दीजिएगा, हम भेज देंगे प्राइवेट क्लास, ठीक है, जैसे का छूट गया है। लेकिन आज के बाद तुम्हें रोज आना होगा, दोबारा नहीं भेजूंगा। मान लो आज आठ नंबर चल रही, जिसकी सात क्लास छूट गई, हम भेज देंगे, लेकिन नौ से आगे जितनी चलेगी रोज अटेंड करना होगा, फिर नहीं भेजेंगे कभी। चलिए ऐसे अगला निकाल लोगे। ए भैया हम पढ़ रहे हैं बेसिक गणित हो, बुलाया ना सब भैया। क्वेश्चन नंबर कौन रहेगा? नौ नंबर डालो जो भी होगा। ये बताओ कि अनुचित भिन्न है, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन भी बोलते हैं ना, सही है ना? कंफर्म करिएगा सर, बताइएगा, बैठाया हूं आज इनको लाके मैं इसीलिए। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कौन है इसमें? तीन बटा आठ, सात बटा बारह, आठ बटा जीरो और एटी जीरो बटा मान लो नौ। चलो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन अनुचित भिन्न, हाँ बताइए, उचित भिन्न अनुचित भिन्न, एक नहीं है का यार हमें बताइए। देखो प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, ऐसी भिन्न जिसका अंश छोटा हो हर बड़ा हो, यह क्या होती है, उचित भिन्न होती है, मतलब इसमें कोई प्रकार की चेंजिंग पॉसिबल नहीं होती है। एक होती है अनुचित भिन्न या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जिससे मिश्र फ्रैक्शन बनता है, इसमें कोनो नहीं है, एको नहीं है, ठीक है, एको नहीं है। इसको आप क्या कहोगे, इसको भाग करोगे जीरो से तो अनंत आएगा, नहीं है, हरि अनंत हर कथा अनंता, वैसे बोल सकते हो कि नहीं इसको?
अनुचित भिन्न सी वाला बोल सकते हो ना? हाँ बोल सकते हो, लेकिन मुझे थोड़ा सा डाउट है इसमें, आप बाद में बताऊंगा। चलो पहले अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल सकते हो सी वाले को आप। आरती सिंह थोड़ा वेट करिए, डाउट है लास्ट में। <coughs> दस नंबर में आगे बढ़े। हम्म अच्छा, बहुत ही छोटी छोटी बातें हो रही हैं यहाँ पर। ये बताइए, पढ़े तो सब है ये नहीं? हम्म पढ़े है ना? जीरो पॉइंट फाइव इसका मान क्या है बताओ। पहला पाँच है, पाँच बटा नौ नौ है, सी वाला में पाँच बटा पच्चीस है और डी वाले में पाँच बटा नौ है। बताओ दस नंबर में, जल्दी करिए फटाफट। पार्वती वर्मा बहुत अच्छा, रितु कटारिया, रूबी, कमल ठाकुर, जल्दी कर भैया, बेसिक है एकदम एकदम शुरू से, जीरो से। अच्छा एक बात बताओ, तुम यादों में मरते हो कि नहीं मरते हो? अरे मैं कुछ और पूछने वाला था, बट ये हमारे दिनेश भाई आज बोल दिए ना, तो हम इसलिए भूल नहीं पा रहे। अब हो सकता है इनकी मैडम भी पढ़ रही हो तो थोड़ा इनके बारे में इसीलिए बोल रहे हैं कि मन लगा रहे उनका। चलिए आगे बढ़े, ठीक है। इसका मान क्या होगा? तीन पचे पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को नौ में गुणा करोगे तो नौ सौ पैंतालीस, नौ सौ पैंतालीस होगा या नौ सौ होगा या जीरो होगा या नॉन ऑफ these, हमें नहीं पता है कितना होगा। जीरो लेवल वाले हैं भैया हमारे यहाँ, ये सब एम कंफ्यूज हो जाते हैं। <coughs> हम्म बहुत अच्छा अरमान, बहुत अच्छा, वेरी गुड। गुफरान खान, वंदना, रागनी, सुरेंद्र प्रताप। एक मान सुनना होए बाबा, का होए? जीरो होए, देखो बीच में है ना जीरो। अगर गुणा के चिन्ह में कितनी भी बड़ी संख्या है, कितना भी बड़ा कैलकुलेशन है, अगर बीच में जीरो है तो सारा मान जीरो आता है, हमेशा याद रखना। इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। हमरे लगे ना कोनो आज क्वेश्चन नहीं है, लेकिन हम इतना क्वेश्चन बना देवे हमें ना कि तुम लोग खुद कंफ्यूज हो जाओ, क्या करी। देखो अंडर रूट पाँच <coughs> गुणे अंडर रूट सात, ये क्या है? P and Q, ये परमीय संख्या है या अपरमीय है? बताइए, रेशनल या इरेशनल? जवाब दीजिए फटाफट। श्री राज जी बहुत अच्छा, वेरी गुड, जुड़ गए हैं आप, गॉड ब्लेस you and भगवान आपकी रक्षा करें और आप अच्छे कर्म करते रहें। चलिए, अधिक पाप करने वाले लोग ज़्यादा पूजा पाठ में लगे रहते हैं। <laughs> भाई मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा मैंने आज कहीं पढ़ा था। सच्चाई है कि नहीं आप लोग बताना, आपके दिल की क्या बात है। यहाँ पे हाँ लिख के कमेंट करना। अपने आसपास राजनीति में, गांव देहात में पुजारी उजारी को देख करके अगल बगल, मैं नहीं कहता कि कोई हर कोई ऐसा होता है, इस बात पे कोई कंट्रोवर्सी नहीं होना चाहिए हर कोई ऐसा होता है, लेकिन अधिकांश केस में ऐसा होता है। हाँ या ना बताओ, क्या कहना है आपका? हमारे पास एक एग्जाम्पल है ना, मैंने इसलिए कहा, वो एग्जाम्पल अपने मन में समझ रहा है किसको बोल रहे हैं। <laughs> नहीं ऐसी बात नहीं है, चलो मैं उनको नहीं बोल रहा हूँ, फालतू हंस रहे हैं। बहुत अच्छा, ये क्या है? अपरिमेय संख्या है। क्या है? इरेशनल नंबर है बाबू। क्या है? Irrational number. Question number बारह, ये बताओ। आ, ये है अंडर रूट पाँच। ए पाँच काय को लिखता बार बार, हटाओ इसको। तीन और अंडर रूट नौ, ये क्या है? परिमेय संख्या है क्या परिमेय? परिमेय है या अपरिमेय है? बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखो कुछ सनातन धर्म वाले आगे, भैया हम उसी धर्म से हैं, धर्म का मजाक नहीं बन रहा है। धर्म का मजाक तो अक्सर लोग जानबूझ के बना रहे हैं, पता है कहाँ बना रहे हैं, बताऊं मैं? अभी देखिए विसर्जन पे क्या हाल करते हैं, उसी पे जा जा के बैठते हैं चढ़ चढ़ के। ये सब नहीं होना चाहिए ना, बहुत सारी गड़बड़ चीज़ें हो रही हैं, उस पर देखना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। इसमें कोई मजाक की बात नहीं है, बात बता रहा हूँ, इसकी आड़ में लोग बहुत कुछ गलत कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, हमारे बगल में कैमरा करके दिखा दीजिएगा, हम भी पूजा पाठ करते हैं, लेकिन जो चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं उनको बोलना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिलहाल ये टॉपिक छोड़िए, हम लोग का टॉपिक कुछ और है।
आप लोगों ने पढ़ा होगा चर और अचर संख्या, हम्म, सजातीय और विजातीय पद पढ़ा होगा आपने। तो ये बताइए, ए नंबर इसमें मैंने लिख दिया माइनस एक्स का स्क्वायर और टू एक्स का स्क्वायर, और यहाँ पर तीन एक्स का स्क्वायर और एक है इक्कीस एक्स का स्क्वायर। ये पूरी संख्या बताइए आप कमेंट करके फटाफट, ये पूरी संख्या जो है ये सजातीय है या विजातीय है, बताइए। सजातीय है या विजातीय है, फटाफट बताइए। Sheela Kushwaha very good, Aarti Singh, Parth, Karan Kumar, Mohit Kumar Tripathi, Komal Tiwari, very good, बहुत अच्छे। किसी को कोई डाउट नहीं ना? बढ़िया है, वेरी गुड। चलो भाई, तो सजातीय विजातीय जानते हो कैसे होता है? देखो सजातीय पद को बोलते हैं like terms and unlike terms विजातीय पद। सजातीय पद के लिए आपका चर बराबर होना चाहिए और घात बराबर होनी चाहिए, चर और घात सेम होना चाहिए। इसमें देखो तो चर पद सब में सेम है, एक्स है, पावर भी इक्वल है, यानी ये पूरा का पूरा क्या है, सजातीय पद है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर पे आगे बढ़िए और मुझे ये बताओ, बहुत ही अच्छा सवाल है, बहुत ही प्यारा भी है, सुंदर भी है। देखो कैसे, जय देखिए सर कोई आया, इक्कीस बयालीस और दो सौ दस, नहीं दो सौ दस सही रहेगा, बयालीस से दो सौ दस डिवाइड होगा क्या, बताइए। ठीक है, बहुत अच्छा। चलिए एक और संख्या इसमें लिख लीजिए, एक मिनट थोड़ा रुकना, आ, एक और संख्या लिख लो। <coughs> ठीक है, हम्म, एक हजार पचास का एलसीएम बताओ, इसका एलसीएम क्या होगा? देखो मैं जो क्वेश्चन बनाना चाहता था वो बना है कि नहीं? नहीं बना तो मैं चेंज करूंगा। बन गया गुरु, बहुत अच्छा। चलो इसका एलसीएम बिना निकाले बताना है, बस मुश्किल से दो सेकंड में। क्वेश्चन मैं लिख के कंप्लीट किया कि आपको आंसर आ जाना चाहिए था। बताइए जी सर, बताइए दिनेश सर, बताइए कितना आएगा? क्यों? अरे एक्सपर्ट हो यार, आप भले कर रहे हो लेकिन एक्सपर्ट।
चलो ठीक है, गुड। देखिए एक्चुअली इसका आंसर जो आएगा मेरे भाई वो क्या आएगा, एक हज़ार पचास। क्यों? क्योंकि एक मैंने आपको जुगाड़ बताया था कि दी गई संख्याएं जो हैं अगर उनमें सबसे बड़की वाली संख्या बाकी छोटकी सभी संख्या से पूर्णतः विभाजित है तो उनका एलसीएम सदैव बड़की संख्या होती है। ठीक है, बिना कोई नियम बिना कोई कानून के आपको सिर्फ आंसर आना चाहिए। पूजा शुक्ला, शिक्षा उपाध्याय, भूपेश चतुर्वेदी, गुफरान खान, रागिनी प्रजापति, पिंकी कुमारी, रूबी यादव, मोहित महेश, सौरभ, राहुल, रंजू पटेल। चल भैया बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा। चलो आगे बढ़ते हैं। तो और कौन कौन टॉपिक है जो हम नया पकड़े अभी तक? अच्छा गुरु देखा फिर चला बतावा। क्वेश्चन बहुत छोटा सा है, मतलब प्यारा सा है। ये बताओ कि संख्या छत्तीस सौ के कितने गुणनखंड, गुणनखंड यानी फैक्टर यानी अपवर्तक, हम्म संभव है? बता भैया इसके कितने फैक्टर पॉसिबल हैं? बीस, दस, सोलह या नॉन ऑफ दी, जिनमें से कौनो नहीं सही है। और जितना लोगों को नहीं आता है ना वो कमेंट में यन लिखेंगे, यन, यन मतलब हमें नहीं आवत, हम गधा। चलिए जल्दी करिए, तरीका बता चुका हूं। देखिए प्रैक्टिस आज हो रहा है। मैं जब कंसेप्ट पढ़ाता हूं तो बिल्कुल पढ़ाता नहीं हूं, सिखाता हूं, लास्ट में घोल के पिलाता भी हूं। हजम नहीं होता जिनको, उनको नकुना पकड़ के दबा के पिलाया जाता है। बचपन में कौन कौन ऐसा दवाई ववाई पिया है? हमारे को दवाई पिलाने के लिए ना तीन लोग लगते थे, चार लोग। एक लोग पैर पकड़ते थे, एक लोग हाथ, एक लोग नकुना दबाते थे, तब पीते थे। अभी तो देखो चार लोग के बदले चार लाख लोग को पढ़ा रहे हैं ना। आर्य मैन ये कह रहे हैं समझ नहीं आया। <laughs> ये कच्चा बादाम थोड़ी एक तीस सेकंड में समझ में आ जाएगा। मतलब कच्चा बादाम का वीडियो जो लोग देखे होंगे जान रहे होंगे, वो तो बीस सेकंड में आ जाता है, इसमें टाइम देना पड़ता है। चलो देखो आएगा, टाइम दोगे तो आएगा। साथियों मैंने बताया था इसका तरीका कि आप इसका क्या करेंगे, कितने गुणनखंड है निकालने के लिए, बहुत ही प्यार से आप इनका अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे। अभाज्य गुणनखंड करने के बाद आप निकाल देंगे। मैं एक सवाल हल करा देता हूं, मेरा मन कह रहा है ऐसा, देखो कैसे।
एक क्वेश्चन मैं हल कराऊंगा, पतला सा लिखूंगा। देखो छत्तीस सौ, दो से काटोगे अठारह सौ आएगा, फिर दो से काटोगे नौ सौ आएगा, फिर दो से काटोगे चार सौ पचास, फिर दो दूना चार, दो दूना चार, दो पंचे दस, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, पाँच एंड पाँच। देखो कितने होंगे समझो। दो का घात कितनी बनेगी? चार, एक एक घात दो, एक एक घात दो, तो चार में एक जोड़ो पाँच, तीन और तीन, पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह तिहा पैंतालीस, छत्तीस सौ के कुल पैंतालीस क्या होंगे? गुणनखंड होंगे यानी फैक्टर होंगे। समझाना कैसे हुआ? दी गई संख्या का अभाज्य गुणनखंड करेंगे, उनको घात के रूप में लिखेंगे और लास्ट में घात में एक एक जोड़ेंगे सब में और गुणा कर लेंगे बस। <coughs> समझ में आया किसी को? कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। क्लास को लाइक करिए सर, कमेंट करिए, लिख के भेजिए, लाइक शेयर करिए आप लोग, उसमें लिख के भेजिए। अरे आप भेजेंगे तो दूसरा स्टाइल में जाएगा वो। चलिए अगला आगे बढ़े, ये है प्रैक्टिस क्वेश्चन। चल भैया अगला क्वेश्चन ये बताओ सब भाई लोग, क्या पूछी हम? बेसिक गणित है तो बेसिक है तो आए ना। <coughs> एक मान का है भैया। हम्म जल्दी करें लेकिन जल्दबाजी नहीं। जवाब दीजिए ईमानदारी के साथ। जिनको गणित सीखना है क्लास को छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि ये क्लास बाद में नहीं मिलेगी, बाद में नहीं मिलेगी ये क्लास, बिल्कुल नहीं मिलेगी। हम्म बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा बच्चा। सर दस बजे वाली क्लास नहीं है, नहीं चलेगी, सोच तो रहा हूँ चलनी चाहिए, लेकिन हमारे साथी आज कुछ खिला पिला नहीं रहे हैं, बैठे हैं, कह रहे हैं आज कुछ नहीं बनाएंगे और ना कुछ खाएंगे ना तुमको खाने देंगे। इनको आप लोग बोलो जाएं कुछ पेट पूजा का उपाय करें तब हम पढ़ाई।
ठीक है, इनका आपस में गुणा होगा तो दो तिहाई छः, और ये घात दो है, घात एक है, गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, घात तीन होगा। है भैया गड़बड़ हो गया यार, ये तो ऑप्शन दो सेम होएगा ना, ये घात तीन है समझ के लिखा था मैं, तो यहाँ घात तीन रहेगी और यही आंसर सही रहेगा। तो छः x power three, six x cube आएगा, सिक्स एक्स क्यूब आएगा, दोनों नहीं सही होगा बी सी जो लोग बोल रहे हैं। आज सिर्फ प्रैक्टिस हो रहा है, समझा नहीं रहा हूँ, हटाओ, समझाने वाली क्लास में आना तो समझाएंगे। चल भाई आगे कौन टॉपिक है? आ, योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम। अच्छा तो ये बताओ सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या कितनी बड़ी है भैया? सबसे बड़ी नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्या बताओ, बताओ। सौ है, एक हजार है, एक लाख है, या फिर अनंत है, खत्म नहीं होगी। बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। अठारह नंबर पे आ जाओ। शून्य है, अरे है वो तो तुम दिखाता है, मुँह दिखाता है, लेकिन क्या है? अपरमीय या परमीय, रेफनल या इरेफनल नंबर? शून्य क्या है? Rational or irrational number? Question number के साथ कमेंट करिए, निवेदन है, रिक्वेस्ट है। पार्थ कह रहे हैं कौन है आपकी मैम है? मेरी मैम तो पता नहीं अभी जन्म ली है कि अभी जन्म लेने के बारे में सोच रही हैं, मुझे तो नहीं मिली आज तक। कहीं देखो आप लोग मिल जाए तो बताना मुझे। वैकेंसी भी निकालने वाले हैं शादी के लिए, मुझे लग रहा है इसे निकालना पड़ेगा। इच्छुक अभ्यर्थी संपर्क करें, है ना। चलो देखो ठीक है, बाकी घर वाले ट्राई कर रहे हैं, लेकिन शादी एक ऐसा गेम है ना कि मछली के थैला समझ के सांप के थैले में हाथ डाल दिया। <laughs> समझ रहे हो कि नहीं? तुम कहाँ हल्के में ले रहे हो का? जिन लोगों ने हाथ डाला है उनसे पूछो क्या हाल है उनका। और हमारे एक दोस्त कल एग्जाम्पल दे रहे थे बिजली वाले, उनका नहीं बताऊंगा, क्लास में बताएं लायक नहीं।
<coughs> उनका एग्जाम्पल बड़ा खतरनाक था। चलो ठीक है, देखो आगे। तो सबसे बड़ी नेचुरल नंबर जो है वो अनंत है, इनफाइनाइट है, ये डी वाला सही है। शून्य एक परिमेय संख्या है, zero is a rational number. आज का टॉपिक एलसीएम और एचसीएफ है, जैसा कि हम आपको जीरो से सिखा रहे हैं, सबको पता है, है ना। तो कैसे क्या करेंगे इसमें? नीतू आपका कमेंट आ रहा है, पूनम, आरती, प्रिंसी, आर्यमैन, मोहित, मोहम्मद आराम, अरमान, रोहित, रूही जोशी, प्रिया शुक्ला, पूजा शुक्ला, श्रीराज, पंकज कुमार, नितिन कुमार और बहुत बच्चे जुड़े हैं। सभी का नाम बीच बीच में होता रहेगा, ऐसे पढ़ाई भी होती रहेगी। एलसीएम का फुल फॉर्म सभी को पता होगा, बहुत बार पढ़े हो, हम ही कई बार पढ़ा पढ़ा के ऊब गए, खोपड़ी के साथ साथ दाढ़ी का बाल भी पक गया, लेकिन फिर भी बता रहा हूं। चलो देखो, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इनको हिंदी में कहते हैं लघुत्तम समापवर्त। एचसीएफ मैंने साथ में क्यों लिखा है, क्योंकि इसका पड़ोसन है ये, और बिना पड़ोसन इसका मन नहीं लगता, इसलिए मैं इसको साथ में लाया हूं। समझ गए? आगे बढ़े, नाम लेना सीख गए। <coughs> तो थोड़ा बहुत खांसी वांसी भी आ रही है, घबराना नहीं। एलसीएम, हाँ, एचसीएफ। एचसीएफ का फुल फॉर्म होता है highest common factor, highest common factor. तो इनको भी फुल फॉर्म हम यहीं पे दिखाऊंगा, इतना मैं एडजस्ट कर लूंगा। ओ मिस्टेक, स्पेलिंग सही है ना? इंग्लिश हमें बहुत कम आवत है, फिर भी मैथ के शब्द आवत है, कोनो दिक्कत नहीं है। इनको इंग्लिश में बोलते हैं क्या? महत्तम समापवर्तक। देखिए दोनों में अंतर होता है। ये समापवर्तक यानी सम अपवर्तक, ठीक है। इसमें अपवर्त है, याद रखना, इसमें अपवर्तक नहीं है। बहुत से बच्चे इसको लिखने में मिस्टेक कर देते हैं, देख लो, इसमें वर्तक है, इसमें वर्त है, ठीक है। जैसे आ रहा है वर्त, हाँ आगे बढ़े, चलो। तो ये तो नाम हो गया। अब नाम के आगे काम पे देखो, आजकल नाम पे ज्यादा फोकस हो रहा है, काम चाहे कुछ ना हो। और देखो काम पे फोकस करते हैं हम लोग, नाम छोड़ो। तो ये बड़ा मोटंगर चल गई थी। एलसीएम सबसे छोटी छोटी संख्याओं से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हम जीरो से सिखा रहे हैं आपको, पढ़ा नहीं रहे। पढ़ाना अलग बात है, सिखाना अलग है। क्वेश्चन पहला है, संख्या चार व आठ का आठ लिखबा ना, छः का एलसीएम, छोटा सा लिख लो प्यारा सा बस। और यही चीज हम उधर भी करेंगे, किधर है, इधर है, छह व चार व एच सी एफ। अंतर मैं आपको बताऊंगा, दोनों में अंतर क्या होता है, है ना। अक्सर आपको मिलते हैं ये, थोड़ा बहुत भटका देते हैं, चले जाते हैं। बताऊंगा दोनों में अंतर। क्लास को पूरा एंड तक देखना है, कोई छोड़ के नहीं जाएगा। जिनको गणित सीखना है, बार बार बोलता हूं, अगर सीखना है ईमानदारी से जिंदगी में कुछ करना है, मरते दम तक गणित पीछा नहीं छोड़ेगी, याद रखना। नहीं पढ़ो लिखोगे, शादी विवाह करोगे, लड़के बच्चे हो जाएंगे, सब्जी नून तेल भिंडी खरीदने जाओगे, वहां भी हिसाब करना पड़ेगा। और अगर नहीं आया ना ये सब तो घोर बेइज्जती होगी। चलो, चार व छह का एलसीएम कैसे करेंगे? सबसे पहले हम गुणनखंड विधि से करेंगे। गुणनखंड मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे दो होगा, एक भी रहेगा, दो गुणा तीन गुणा एक। एलसीएम आप चार व छो, ये लेकिन आधा हिंदी अंग्रेजी हो जाता है। <coughs> ओके साथियों, पहले इनमें जो कॉमन हो सकते हैं उनको लेंगे। कॉमन और कोई कॉमन है नहीं, वन कॉमन है लेकिन इसकी कोई गिनती नहीं होती, इसको लिखो या ना लिखो कोई मतलब नहीं, क्योंकि ये हर किसी का अभाज्य गुणनखंड होता है, वन सब में आता है। और जिंदगी में जो हर किसी का होता है ना, हर किसी के साथ लगा रहता है, वो किसी का नहीं होता है। तो वही हाल इसकी है, इसकी कोई इज्जत नहीं है, मतलब उसकी इज्जत नहीं होती। इंसानों में भी ऐसा होता है, जो हर किसी में लगा रहता है ना, उसकी कहीं इज्जत नहीं होती। देखो इधर मतलब समझना, तो क्या करेंगे, दो और ये एक दो एक तीन, तो दो दूना चार तिहाई बारह, ये हो गया एलसीएम। देखिए हर किसी में लगा रहना, हर किसी के साथ रहना का मेरा ये तात्पर्य है, अगर आप हर किसी के लिए हर समय उपलब्ध रहेंगे तो आपकी कोई इज्जत नहीं होती वैसे भी। हम्म, लेकिन अगर कोई कहा कि भैया फलाने कल हमारे साथ यहाँ चलना है, है? मेरे पास टाइम नहीं है, जाओ, नहीं टाइम है भाई, तुम कितने भी खास हो।
हाँ चार बार बोला तो एक आध बार चले जाओ, ठीक है, तो थोड़ा वो लगेगा कि नहीं दमदार आदमी है। तो तुम कहे नहीं फलाने आटा ले आओ, जाओ सब्जी ले आओ, हम्म मेरे साथ चलो, वहाँ चलो, यहाँ चलो, कल फलाने बुलाई उसके पास गए, कल फलाने के पास गए, कल अंकल आंटी ऐसे, तो फिर आदमी कहता रहे वही जो सबके साथ मतलब सबका काम करता है। ओके, सभी को आगे चले, आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? आइए अब अंतर समझना। एलसीएम का मतलब वो संख्या होती है जिसमें जिन संख्याओं का एलसीएम निकाल रहे हैं उन दोनों से अगर हम भाग करें बारी बारी तो ये एलसीएम वाली संख्या पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए। ठीक है, अगर चार से भाग करोगे बारह में तो तीन आएगा, छह से भाग करोगे बारह में तो दो आएगा, यानी पूर्णतः विभाजित है। अब एचसीएफ पे आओ, एचसीएफ सिर्फ दो होगा, क्यों? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, क्योंकि ये फैक्टर है, ये क्या है? मल्टीपल है, संख्या सेम है, आंसर में अंतर देखो, इसका एचसीएफ दो है, एलसीएम बारह है। देखो समझो, अंतर समझो। एलसीएम वो संख्या होती है जो कटवाती है, एचसीएफ वो संख्या होती है जो काटती है। बुरे सेंस में ना लेना, समझना। एलसीएम वो संख्या होती जो कटवाती है, किससे कटवाती है? मतलब पूर्णतः डिवाइड होती है, किससे? जिन संख्याओं का हम जिन संख्याओं का हम एलसीएम करते हैं। ठीक है, एचसीएफ वो संख्या होती है जो काटती है, किसको काटती है? उन संख्याओं को जिसका एचसीएफ निकाला गया है। ये भाषा हम समझ जाओ, ठीक। यानी अगर दो से आप भाग करोगे तो चार पूर्णतः विभाजित होना चाहिए, दो से भाग करोगे तो छह पूर्णतः विभाजित होना चाहिए, ये कंडीशन है। एचसीएफ में हमें इससे ट्राई करना है कि ये पूरी तरह विभाजित होनी चाहिए, लेकिन एलसीएम में देखना हम इससे ट्राई करते हैं, ऊपर से नीचे, इसमें नीचे से ऊपर जा रहा है। हम अंतर समझाना चाहते हैं कि एलसीएम एचसीएफ में अंतर क्या होता है। निधि समझ में आ रहा है? सोना, साधना, मोहम्मद हसन, पंकज सिंह, रोहित, अंजलि, रूबी, रुचि। सौ में अस्सी लड़कियाँ हैं, केवल बीस लड़के हैं। काहे को? और जो बीस आए हैं ना वो भी सेटिंग करने आए हैं, का कहीं ठिकाए जाए तो जिंदगी पार। <coughs> इसीलिए सिलेक्शन आजकल गर्ल्स का ज्यादा हो रहा है। चलो ये हो गया, अंतर समझ गए ना। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा जिससे कि आपको डेली क्लास मिल सके और पीडीएफ नोट्स अपडेट आदि मिल सके। अगर आप सीरियसली मेरी बात को सुनेंगे तो अच्छी बात है, नहीं ज्वाइन करोगे तो मुझसे मत पूछना क्लास काहे नहीं मिली पिछली वाली।
आइए सभी साथी क्लास को लाइक करें, आपकी पूर्णतः जिम्मेदारी है, ये पूरी जिम्मेदारी है आपकी, लाइक करें फटाफट। चलो भाई दूसरा क्वेश्चन, बहुत छोटी संख्याएं लेंगे एकदम नन्ही वाली। बारह अट्ठारह का एलसीएम बताओ, आधा मिनट के अंदर बताइए अगर आपको लग रहा है बहुत आसान है तो। चलो हम्म चल भैया। अच्छा मेरी खांसी नहीं रिकॉर्ड हो रही क्या आइडियो में? अच्छी बात है। चलो शीला कुशवाहा समझ में आ रहा है, करण लखन सबको आ रहा है ना? आधे से ज़्यादा बच्चे सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं, उनको उनकी उसकी कसम है, जो नहीं समझे उनको नहीं बताऊंगा। चलो देखो इधर कैसे करेंगे। बारह दो दूना चार तिहाई बारह, इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे, दो तिहाई छः त्रिक अठारह। चलो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका अभाज्य गुणनखंड। इधर भी अभाज्य गुणनखंड कर लो, अठारह ले लीजिए। अगर यहां गणित नहीं सीखे ना तो मैं पूरे सौ परसेंट तो नहीं लेकिन अस्सी परसेंट दावे के साथ कह सकता हूं कहीं नहीं सीख सकते हो। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा खोपड़ी कोई नहीं पकाता है, ये सब कोई करता नहीं है। यूट्यूब पे देख लोगे साढ़े पाँच लाख से अधिक दर्शक अगर किसी चैनल पे हैं और वो ये सब पढ़ाता हो कभी नहीं मिलेगा, तुम्हें मिलेगा ही नहीं। घोर बेइज्जती होती है इसमें, गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग जाती है कि तुम जोड़ घटाना सिखाते हो, तुमको कुछ नहीं आता है, समझ रहे हो? घर वाले अलग डंडा किए रहते हैं, अरे कुछ अच्छा पढ़ाओ, थोड़ा रिश्तेदार लोग देखते हैं कहते हैं कहा आवत तो लड़कवा का जोड़ घटाओ पढ़ावत, लेकिन उनकी तकलीफ नहीं समझते हैं। हाँ उनकी तकलीफ नहीं समझते हैं जिनको बाबू बोले हैं कि बेटा एक साल है, नहीं सिलेक्शन हुआ भाई चराया करे आएगी, और उनकी उम्र हो गई है बत्तीस साल की, तब क्या करेंगे, कहाँ सीखेंगे, कौन बताएगा उन्हें, इसीलिए हम पढ़ाते हैं। देखो इनमें क्या होगा कॉमन, सबसे पहले देखो कॉमन एलसीएम, पहले जो कॉमन है उनको लिखिए दो तीन, फिर जो कॉमन नहीं है उनको उतार लीजिए, एक दो और एक तीन भी था, दो तिहाई छः दूना बारह और बारह तिहाई छत्तीस, एलसीएम कितना हुआ छत्तीस।
आगे देखिए, इसमें भी वही तरीका करोगे, जो दोनों में कॉमन एचसीएफ दो और ये तीन, फाइनल में कितना? छः, एचसीएफ छः, एलसीएम छत्तीस। अंतर समझिए, मैं सिर्फ आपको डिफरेंस समझाना चाहता हूं बगल बगल रख के कि दोनों में क्या अंतर है। देखिए कोई चीज ना समझ में आ रही हो ना तो उसको अंतर के माध्यम से समझो। जैसे मान लीजिए कोनो लड़का नहीं पढ़ रहा है, हा? तो उसको दो एग्जाम्पल दिखाओ कि अगर नहीं पढ़ोगे तो क्या होगा, सड़क पे झूड़ा झाड़ू लगाओगे, कूड़ा बटोरोगे, इकट्ठा करोगे, चपरासी वाला काम करोगे, है ना। उसकी एक फोटो एक वीडियो दिखाओ, एक वीडियो उसका भी दिखाओ जो I S P C S या court, high court, supreme court में जज होते हैं, जिनके पीछे आगे दो जिप्सी लगी रहती हैं, पूरा एक भौकाल चलता है, है ना, उसकी भी दिखाओ तो उसको अंतर समझ में आ जाएगा कि पढ़ने वाले पे होगा या ना पढ़ने पे होगा। समझ रहे हैं ना। एग्जाम्पल ऐसा देना चाहिए कि उसका नीचे से नीचे कहाँ तक जा सकता, ऊपर से ऊपर कहाँ तक, तो दोनों समझ में आ जाएगा। फिर उसे अकल आएगी कि हाँ पढ़ना चाहिए, वैसे नहीं समझ में आएगा। रॉकी समझ में आ रहा है? नीतू, संगीता, आरती, साक्षी, सोना, मोना, टोना सबको आ रहा है? चल भैया देखो अंतर समझो, मैंने अभी बताया था एलसीएम वो संख्या होती है जो कटवाती है, कटवाने का मतलब डिवाइड होती है, विभाजित होती है, ठीक है, कटती है, यानी आपकी भाषा में कटती है, देसी भाषा में, गणित की भाषा में विभाजित होती है। किससे? उन संख्याओं से जिन संख्याओं का एलसीएम निकाला जाता है। यानी 12 से 36 क्या है, डिवाइड होगी, 18 से 36 डिवाइड होगी, लेकिन एचसीएफ उसकी उल्टा होती है, यानी एचसीएफ वो संख्या होती है जो जिन संख्याओं का एचसीएफ करते हैं उसको विभाजित करती है, उसको काटती है। समझ में आया? दोनों में बिल्कुल अपोजिट है दोनों एक दूसरे के। आंसर भी देखो बहुत बड़ा डिफरेंस के साथ आ रहा है। आगे बढ़े, चल भैया क्वेश्चन नंबर तीसरा। <coughs> अब आप लोग अंतर समझ गए तो क्या करें, यही सब चलेगा? कुछ थोड़ा बड़ा बड़ा क्वेश्चन भी हो, यही से चलेगा। हम्म? आ, पहले हम करते हैं गुणनखंड विधि से, अभाज्य गुणनखंड विधि से। आ, बहुत बड़े नंबर अभी नहीं ले चलेंगे हम फिलहाल। ये नंबर वंबर का तरीका पहले एक जुगाड़ सीख लो अच्छा वाला। देखो बाईस चौवालीस।
एक सौ दस। बताइए क्या ये एक सौ दस चौवालीस से डिवाइड है? बताओ भैया, है कि नहीं? इनका एलसीएम बताओ, बिना दिमाग लगाए बताओ, आधा मिनट के अंदर इनका एलसीएम बताओ। एक सौ दस को चौवालीस से डिवाइड करो, नहीं हो रहा यार ये, वह छोड़ो, जाने दो, हटाओ। <coughs> अठासी लिख लो, लो आप सही है। चलो ठीक है, देखो सीरीज बना रहा था मैं, इनका एलसीएम क्या होगा? बहुत आसान है, बताता हूँ बताता हूँ, इनमें दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ दिल लगाना इनसे, बस दिमाग नहीं लगाना। देखो कैसे बताता हूँ, जब ऐसी संख्याएं हों जिनमें जो सबसे बड़की संख्या है वो बाकी छोटकी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो, बाईस से भाग करोगे अट्ठासी को, पूरी तरह विभाजित है, चौवालीस से भाग करोगे पूर्णतः विभाजित है अट्ठासी। ऐसी कंडीशन में एलसीएम बड़की संख्या होती है, मतलब बिना कुछ किए आपको हल वल नहीं करना है, आंसर जानना है। बताओ ये जुगाड़ सही लगा कि नहीं? अगर ऐसी संख्याएं हैं, चाहे वो तीन है, पांच है, पंद्रह है, लेकिन कंडीशन ये है कि बड़ी वाली संख्या दादा होनी चाहिए, मुखिया होनी चाहिए, यानी वो सभी छोटी संख्याओं से विभाजित होनी चाहिए। अगर बीच में इसमें पंद्रह आ गया तो फिर वो तरीका नहीं लगेगा, अगर बीच में इसमें पंद्रह आ गया तो फिर ये तरीका काम नहीं करेगा। जितनी छोटी संख्या रहेंगी इसके पहले सबसे ये विभाजित होनी चाहिए। जैसे देखो एक आगे, ओहो ठीक, हाँ इनका एलसीएम बताओ, बिना कोनो दिमाग लगाए बताओ। चलो रूबी बात मत करिए, श्रीराज पढ़ने आए हो ना, पहले एक बार बताओ, सोचो क्या करने आए हो। चलें आगे बढ़े, कोई दिक्कत ना, किसी को कोई तकलीफ नहीं ना? बहुत अच्छा। इसका आंसर होगा अस्सी हजार। कितना होगा? अस्सी हजार। क्यों होगा? क्योंकि जो अस्सी हजार है वो इन सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित है और ये ट्रिक लग जाएगी। इसका आंसर क्या होगा? अस्सी हजार। कोमल तिवारी बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा। चलिए ठीक है, तो ये तो एक जुगाड़ था, बेसिक रूल और बता रहा हूं, ये छोटी सी बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए बीच में, इसलिए बता देता हूं। दूसरा देख लीजिए, <coughs> क्वेश्चन नंबर कुछ भी लिख लें भैया, दस बारह कौन नंबर डाल दें।
इनका एलसीएम बतावा सब ही चला, बहुत जल्दी बताओ, बहुत आराम से चला, इनका और आसान कर ले चला। अब बताओ, बहुत आसान है इसका एलसीएम, बहुत आसान है, वेरी इजी है। बेसिक तो मैं बता ही रहा हूं, लेकिन बीच बीच में कुछ ऐसी ट्रिक भी जरूरी है जो आपको आनी चाहिए। सभी साथी सेशन को लाइक करें फटाफट। देखिए अगर दी गई तीनों संख्याएं चारों या कितनी भी हैं, वो बिल्कुल छत्तीस के आंकड़ा, उनमें कोई दोस्ती नहीं है, कोई प्यार मोहब्बत नहीं है, यानी एक प्रकार से गणित की भाषा में बोले तो कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी आपस में इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। ऐसी कंडीशन में इनका एलसीएम सदैव इनका गुणनफल होता है। क्या होता है? इनका एलसीएम सदैव इनका गुणनफल होता है। तो इनको सबको आपस में गुणा करेंगे, कोई फैक्टर वैक्टर नहीं निकलेगा, ये सब पहले से बर्बाद हो चुके हैं। तो पाँच सत्ते पैंतीस, या ऐसे कर लो सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस का पाँच में गुणा करोगे, पाँच कम पाँच, पाँच दूना दस हो जाएगा एक सौ पाँच। इसका एलसीएम एक सौ पाँच। इनका एलसीएम क्या है भैया? यहू आपस में कोनो कॉमन फैक्टर नहीं है। सत्रह कम सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, <coughs> सही नहीं है। सत्रह एकम सत्रह के सात, सत्रह एकम सत्रह के सात हासिल अलावा एक, और सत्रह तिया इक्यावन एक बावन, पाँच सौ सत्ताईस हुए हो। रतन समझ में आ रहा है? पार्थ, अंजलि, साइलेंट बॉय, दीपक, सभी का आएगा। चलो फिर आगे बढ़ी तो कुछ। हाँ एक चीज और बहुत जरूरी, एकदम इंपॉर्टेंट, देखिए दिवाली ऑफर है आप सभी के लिए। पाँच नवंबर से एक क्लब बैच जो आया था वो छह तारीख से चल रहा है, अभी दो दिन हुआ है, उसका रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप इच्छुक हैं गणित सीखने की और चाहते हैं कि कभी भी पढ़ें, किसी टाइम पढ़ें, हम रात के नौ बजे से बिजी रहते हैं, रात में हम इंपॉर्टेंट काम करते हैं, हम दिन में पढ़ेंगे, दोपहरिया में पढ़ेंगे, तो आप इस बैच को ज्वाइन करिए। एक साल की फीस वन ट्रिपल नाइन की जगह सिर्फ आपको फाइव हंड्रेड पे करना है। पहली बार इतिहास में ऐसा है ना। और डेढ़ साल का सिर्फ सिक्स नाइन नाइन, और बाप खरीदे बेटा भी पढ़े, सिर्फ फोर थाउजेंड नाइन नाइन में पूरा अनलिमिटेड वैलिडिटी। हम रहे या ना रहे लेकिन कोर्स चलना चाहिए, समझ रहे हो? तब तक पता नहीं कौन रहेगा नहीं रहेगा। तो जो इच्छुक अभ्यर्थी इसे ले सकते हैं। जो चाहते हैं कि नहीं हम तो सिर्फ फ्री पढ़ेंगे, उनके लिए भी है यही बैच सेम फ्री। जो पाँच सौ हजार जमा करने को मैंने कहा वो फ्री भी पढ़ सकते हो। कैसे? डेली रात नौ से नौ चालीस तक लाइव आओ, ये विंटर बैच जो अभी चल रहा है।
सेम वही चीज इसमें भी पढ़ाऊंगा, कंडीशन इसमें रहेगी, आपको क्लास को लाइक शेयर करना होगा, आपकी जिम्मेदारी रहेगी, नहीं करेंगे ऐसा तो आपको क्लास नहीं मिलेगी। दूसरा, अगर आप इस बैच में लापरवाही करेंगे, नहीं आएंगे, तो इसका रिकॉर्डिंग वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, इसका रिकॉर्डिंग वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, सिर्फ लाइव देख पाओगे। लाइव के बाद ये गायब, यूट्यूब से गायब, प्राइवेट। बीच बीच के कुछ दिखाऊंगा, ललचवाऊंगा, ऐसा नहीं है। अगर दस क्लास हुई तो बीच में चार पांच गायब कर देंगे, पार्ट नौ गायब कर देंगे, पार्ट बारह गायब कर देंगे, तेरह चौदह पंद्रह पब्लिक कर देंगे, सोलह सत्रह अठारह गायब कर देंगे। कहाँ पाओगे? नहीं पाओगे ना। तो इसलिए लाइव आओ, पढ़ो, कोई डाउट है तो बताओ। हाँ, जो इमरजेंसी में अगर डेली आ रहा किसी कारण से छूट जाती है, उसको हम प्राइवेट वीडियो का लिंक शेयर करते हैं ईमेल पे। तो जो डेली आएगा, इमरजेंसी में कहीं छूटता है तो उसके जिम्मेदार हम हैं। चलो भैया, अभी हम गुणनखंड विधि से कर रहे हैं। मुझे इसका आंसर कोई बताएगा एनीवन? चलो आगे बढ़े। वेरी गुड, बहुत अच्छा बच्चा। तो का का हो रहा भैया? <coughs> चले आगे, ठीक है। आइए इनमें हल करते हैं, छोड़िए जाने दीजिए, बता देता हूं तरीका। सबसे पहले एक एक संख्या का हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अब अभाज्य गुणनखंड जिनका नॉर्मली कर सकते थे तो कर लेते हैं ऐसे, दो दो दूना चार, ग्यारह चौवालीस, दो सौ दस का भी अभाज्य गुणनखंड ऐसे कर सकते हैं क्या? दो से भाग करोगे अगर एक सौ पाँच आएगा। एक सौ पाँच किससे डिवाइड होगा? तीन से भी होगा, क्यों? अच्छा दिखा देता हूं, इधर देखो, समझ में आया ना? ये क्या हो गया? अभाज्य गुणनखंड। बहुत अच्छा बाबू, बहुत अच्छा, वेरी गुड, अभाज्य गुणनखंड हो गया। फिर इसमें कॉमन लेंगे, कॉमन। कुछ बच्चे कॉमन नहीं जानते हैं, कॉमन जानते हो कि नहीं? बताता हूं। देखिए हमारा कोशिश है, उद्देश्य है कि हर किसी को आए। कॉमन क्या होता है देखो, मान लो मैंने ये इतना आइटम उठा रखा है, चलो देखो इसमें कॉमन क्या है, समझो कॉमन क्या है। देखिए मैंने क्या लिया है, दिख रहा है किसी को क्लियर कि नहीं दिख रहा है ना? कुछ अलग अलग आइटम दिख रहा है, कुछ एक जैसा दिख रहा है। बताता हूँ। एक हाथ में मैंने फोन लिया है और एक रिमोट लिया है, एक हाथ में मैंने मोबाइल लिया है और एक लैंडलाइन फोन लिया है। मतलब मैं मोबाइल दोनों हाथ में है लिया हूं ना, हम्म, मोबाइल कॉमन है। ये ना तो लैंडलाइन वाला ये कॉर्डलेस फोन कॉमन है, ना ये रिमोट कॉमन है, क्योंकि ये दोनों में नहीं है। आया समझ में? कॉमन का मतलब समझ में आया? आया ना? मोबाइल फोन दोनों में है तो मोबाइल फोन कॉमन है। ये ना तो रिमोट कॉमन है ना ये लैंडलाइन कॉर्डलेस फोन कॉमन है। अब इससे ज़्यादा बड़ा एग्जाम्पल तुम्हें कौन दे सकता है, कहाँ पाओगे, कौन से जन्म में? चलो देखो आगे। तो अब क्या हुआ, वैसे यहाँ पे है जो दोनों में है, ये दो दोनों में था। अब देखो दो इधर तो है बट इधर कहीं नहीं मिल रहा है, इधर ग्यारह है बट इधर ग्यारह कहीं नहीं मिल रहा है। अब और कोई कॉमन नहीं है। जो कॉमन है मैंने पहले उसको लिख लिया, अब जो कॉमन नहीं है उनको अलग कलर में लिखेंगे। इनकी कोई जोड़ी नहीं बन रही है, ये सब बेरोजगार हैं। आजकल जो बेरोजगार होते हैं उनकी जोड़ी नहीं बनती है, विशेष रूप से बॉयज को बोल रहा हूँ, गर्ल्स को नहीं, उनकी तो बन जाती है, इसलिए ज़्यादा पढ़ो। दो और ग्यारह, तीन और फिर पाँच और फिर सात, ठीक। एलसीएम निकालना है, गुणा करिए। चलो गुणा करो फटाफट। दो दूना चार, चार तिहाई बारह, बारह पंचे साठ। अभी मैं ग्यारह को छोड़ रहा हूँ। देखो समझो, पहले मैं इतने का गुणा करता हूँ तरीके से, आसान आसान। दो दूना चार, फिर ग्यारह, फिर ये तीन पचे पंद्रह, पंद्रह का लिखोगे, हाँ लिख लो। समझिए आसान तरीके से करने का। पंद्रह का चार में गुणा करेंगे साठ, और फिर ग्यारह और फिर सात, ठीक है। आसान तरीका बता रहा हूँ, गुणा कैसे करेंगे, नहीं संख्या बड़ी हो जाती है तो हो नहीं पाता है। <coughs> छोटा छोटा तोड़ के देखो कैसे, समझो, कठिन रास्ते मत जाओ। ग्यारह का इसमें गुणा अभी हम नहीं करेंगे, समझना कैसे। एक मिनट रुका हो, ये ग्यारह है और ये सिर्फ सात था ना, तो सतहत्तर कहाँ हो गया, ठीक है, सही। अब देखो ग्यारह का सात में गुणा कर लेंगे, सतहत्तर हो जाएगा, यानी साठ, अब गुणा सतहत्तर, सतहत्तर का जीरो में गुणा करोगे जीरो, और सतहत्तर का छः से गुणा कर लो बस, तो छः सत्ते बयालीस का दो हाफिल आया चार, और छः सत्ते बयालीस, बयालीस चार छियालीस, ये आंसर हो गया छियालीस बीस। अगर तुम यही करोगे इकट्ठा सबको ना तो बड़ी हो जाएगी संख्या, ऐसे करोगे दो दूना चार, ग्यारह चौवालीस, चौवालीस तिहाई, फिर पंचे, फिर सत्ते, फिर लंबा हो जाएगा। श्री राज तुम पढ़ते नहीं हो बेटा? नहीं, तुम पढ़ते नहीं कभी। पूनम समझ में आ रहा है? पार्वती वर्मा, सोनम, अंजलि, अंजलि राव, अंजलि सिंह, अंजलि मिश्रा, कई लोग हैं अंजलि नाम से, तो एक नाम बोला सब लोग जान जाना। सीमा समझ में आ रहा है? सीमा यादव, हैदर नहीं। चलो देखो <coughs> ठीक है, तो कुछ ऐसे भी प्राणी जन्म लेते हैं इस समाज में जो सबको बदनाम कर देते हैं। एक लोग कह रहे हैं कि आपको बॉयज से ही दुश्मनी है, आप बॉयज को ही काहे बोलते हो? बॉयज से दुश्मनी नहीं है, तुम्हें बड़ी आफत से बचाता हूँ। लड़की लड़का के मोहब्बत में लड़का बर्बाद होता है, लड़की नहीं होती कभी, बहुत बाई चांस कभी हो गया अलग बात है। पता है कैसे? अगर दो लोगों का बहुत अच्छा अफेयर चल रहा है, अच्छा वाला, टाइम दोनों का बर्बाद हो रहा है, नौकरी एक को नहीं मिलेगी, हम्म, लेकिन कुछ दिन बाद लड़की के घर वाले गवर्नमेंट जॉब वाला या सेटल बिजनेस वाला लड़का खोज के लड़की की शादी कर देंगे। लड़की होना ही काफ़ी है, नौकरी वोकरी नहीं मतलब है शादी के लिए, ठीक है, समझ रहे हो? उसकी ज़िंदगी दूसरा जगह जाके हो जाएगी, बस जाएगी, और तुम बेरोजगार घूमोगे, तुम्हें कोई नहीं पूछने वाला है, समझ रहे हो? वो फ़ोन करके लास्ट टाइम बोलेगी कि बाबू पापा नहीं मान रहे हैं, बाकी तो मेरी मोहब्बत बड़ी तगड़ी वाली है, समझ रहे हो? तो इसलिए बोलता हूँ तुम्हें, लड़कों को इसलिए बोलता हूँ, तो इनको लगता है कि नहीं लड़कों से ही दुश्मनी है। किसी को कोई डाउट है इसमें तो बताओ, चलो कर लोगे सभी? एनीवन कुछ पूछना चाहते हो? <coughs> चलो बस अब कुछ थोड़ा चेंज करूंगा, ये लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप का।
दो सौ दस वाले में क्या तकलीफ है? यहाँ रुको एक मिनट देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें दो सौ दस वाले में। दो एक कम दो, भाई यहाँ देखो कुछ लोगों को डाउट है, रुको। दो सौ दस का आधा एक सौ पाँच होता है, हम्म, तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिका नौ एक दस, पैंतीस तिहाई एक सौ दस होता है ना, सॉरी एक सौ पाँच होता है ना। हाँ? इसको यहाँ डिवाइड किया पाँच सत्ते पैंतीस सात, तो क्या प्रॉब्लम क्या है? जो दोनों में कॉमन है उसको मैंने यहाँ लिखा, और जो कॉमन नहीं है ये देखो दो यहाँ लिखा, ग्यारह यहाँ लिखा, तीन पाँच सात सब तो लिखा है, क्या दिक्कत है? दो दूना चार, ग्यारह को ऐसे लिख लिया, तीन का पाँच में गुणा किया पंद्रह आ गया, ये सात को ऐसे लिख लिया, ठीक। चार और पंद्रह का गुणा किया, चार पंद्रह का गुणा किया साठ आया, इसका इसका ग्यारह और ये सात ऐसे उतार लिया, ठीक है। समझो मैंने इसको तोड़ तोड़ के गुणा किया इधर का उधर, तुम्हें लग रहा होगा ये कहां से आ गया। अब ग्यारह सात का गुणा कर लिया सतहत्तर, अब सतहत्तर का साठ में गुणा किया, इसे तुम एक ही बार में कर सकते हो महान आत्मा, जरूरी नहीं सात बार में करो। <coughs> अब नहीं आया तो तुम्हें पुनर्जन्म लेना पड़ेगा एक बार और। चलो देखो तीन सौ पच्चीस का फैक्टर करेंगे और हमें याद नहीं, हम ऐसे कर नहीं पाएंगे बिना यहाँ लिखे। पहले ये बताओ क्या ये संख्या तीन से विभाजित है, हाँ या नहीं? हम्म, दो से तो है नहीं क्योंकि ये सम संख्या है नहीं। दूसरी बात इसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छः आठ नहीं है। तीन दो पाँच, तीन दो पाँच पाँच दस कितना हो जाएगा? तीन दो पाँच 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 दस, इनका योगफल दस आ रहा है और दस तीन से विभाजित नहीं है, तो ये संख्या तीन से भी विभाजित नहीं होगी। क्या पाँच से हो सकती है? हाँ, पाँच की विभाज्यता नियम के लिए लास्ट में सिर्फ पाँच होना काफी है। पाँच छंग तीस, पचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, तेरह, यानी इसका factor five, five and thirteen. One लिखा नहीं जाता है, ठीक है, वन छोड़ देते हैं क्योंकि वन सब में आता है, उसकी कोई कदर नहीं होती। छः सौ पच्चीस का कर लो ऐसे ऐसे, पाँच पचम पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, पंचे छः सौ पच्चीस, सही है ना? सही है ना? करके देखो, एक सौ पच्चीस को पाँच से गुणा करा भैया, देखा हो राजा लोग, देखा।
बिल्कुल सही है। चलो अब देखिए इनमें कॉमन क्या है, जरा देखिए प्यार से, कॉमन क्या है। पांच पांच की जोड़ी बन गई भैया, दो लोग की जोड़ी बन गई। जोड़ी बनना बहुत जरूरी है जिंदगी में, जिनकी जोड़ी नहीं बनती उनको मकान मालिक कमरा भी नहीं देते किराए पे। अकेले जाओगे तो हर जगह कहेंगे ना लेके आओ जाओ। एक बार मैं ऐसे जगह गया था अपने दोस्त के साथ, वहाँ पूछे कि तुम शादीशुदा हो तुम लोग कि वैसे हो? हम लोगों ने कहा नहीं अभी तो नहीं। कह नहीं हम सिर्फ फैमिली को देते हैं, तो शादी हो जाएगी तब आना। इसीलिए आज तक हम लोग वहाँ नहीं गए, अभी सोच रहे शादी हो जाएगी जाएंगे वहाँ रहेंगे। देखो यहाँ पे आगे ये हो गया, इनकी जोड़ी बन गई भाई, जिनकी नहीं बनी उनको उतारो ऊपर से, थर्टीन अलग कलर में उतारो, और पांच और पांच इनका गुणा करेंगे आपस में तो कितना हो जाएगा, पचम पच्चीस और ये थर्टीन और ये पचम पच्चीस, तो कितना आएगा? मल्टीपल करो आपस में सभी लोग, मल्टीपल करो फटाफट। <coughs> देखिए इनका गुणा करोगे तो पच्चीस का वर्ग क्या होता है, छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस का तेरह से गुणा करना है, छह सौ पच्चीस को तेरह से गुणा करना है, कर लोगे ना? इसको छोटा कर दें थोड़ा सा, चलो गुणा करें, आओ। तेरह पच्चे पैंसठ के पांच हाफिल आया कितना, छः, और तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस छः कितना होगा, बत्तीस, बत्तीस का दो हाफिल आया कितना, तीन, और तेरह छंग अठहत्तर, यही होता है ना, थर्टीन सिक्स सेवेंटी एट। कितना हाफिल आया था, तीन, अठहत्तर दो अस्सी एक इक्यासी, ये आंसर होगा। पटेल जी ये आपके लिए क्लास नहीं है, आपके लिए क्लास नहीं है, यहाँ सभ्य और संस्कारी लोग नहीं है, आप कहीं और देखो। सभी को समझ में आया? संगीता कुमारी आया समझ में? उपेंद्र कुमार, टाटा टिस्कान, समरीन सैफी, सोनम दुबे, श्रीकांत, सभी को आया? तो हम आपको मैथ सिखा रहे हैं, पढ़ा नहीं रहे हैं, और वो भी जीरो लेवल से, जैसा कि टॉपिक और टाइटल है ऊपर। तो यहाँ पर कुछ हाई फाई चमत्कार नहीं होने वाला है।
आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं भाग विधि से एलसीएम। टाइम काफी ज्यादा हो रहा है। अब तक जो था अभाज्य गुणनखंड विधि था, <coughs> भाग विधि से एलसीएम। बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन करेंगे, सिर्फ आपको तरीका सिखाएंगे बस। लिखिए साठ व सौ का एलसीएम भाग विधि से। देखो भाई भाग विधि में कैसे होता है, भाग विधि से कैसे होता है देखो यहाँ पे समझो। साठ और सौ, दो से डिवाइड करोगे तीस, दो से करोगे पचास, दो से करोगे पंद्रह, दो से करोगे पच्चीस, तीन से करोगे पाँच पंद्रह और ये पच्चीस, और पाँच से करोगे पाँच एकम पाँच पचम पच्चीस। कोई किसी को दिक्कत नहीं ना? ये मैं फैक्टर करना ऑलरेडी सिखा चुका हूं, अगर आपने नहीं सीखा तो नीचे नंबर चल रहा है उस पर मैसेज करना कि मुझे फैक्टर वाला वीडियो चाहिए। बढ़िया। एलसीएम निकालने के लिए यहाँ क्या लिखेंगे, एलसीएम ऑफ <coughs> साठ एंड सौ, एक दो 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 और तीन और पाँच पाँच, दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ, साठ को पाँच में गुणा करोगे तो आएगा तीन सौ। कितना आएगा? तीन सौ। कितना आसान है ना। आगे बढ़े, किसी को कोई डाउट नहीं ना? मनीष राव समझ में आ रहा है? आनबी आ रहा समझ में? Nitin Maurya very good, Menika Gautam, किसी को कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? आगे बढ़े, चल भाई।
<coughs> चलो, तो ये भाग विधि से था। भाग विधि में दोनों का इकट्ठा फैक्टर करते हैं और गुणनखंड विधि में दोनों का अलग अलग करके उसमें ऐसे ऐसे कॉमन खोजते हैं। इसमें कॉमन साथ में हो जाता है। एक और क्वेश्चन, एक और देखिए, 120 व 200 का एलसीएम, इसमें भी भाग विधि करेंगे। भाग विधि में दोनों को इकट्ठा फैक्टर निकालते हैं। ऐसे दो से करोगे आप भाग 120 को तो 60 आएगा, दो से 100 को भाग करोगे तो सॉरी 200 को तो 100 आएगा, दो से भाग 60 को करोगे 30 आएगा, दो का भाग 100 में 50 आएगा, दो का भाग 15 में कर, 30 में करोगे 15 आएगा, इतना तो जाने रहे हो। तीन का भाग करेंगे 15 में 5 आएगा, 25 उतार लो, पाँच एकम पाँच पचम पच्चीस। कोई दिक्कत ना किसी को? हाँ सभी को आता है ना? अब क्या करेंगे, इसका एलसीएम लिखेंगे, इसका एलसीएम लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, नीचे लिखो एलसीएम ऑफ एक सौ बीस एंड दो सौ, एक दो तीन, तीन बार दो, सबका गुणा कर लेना है बस। दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, समझो दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, चौबीस और इसका आपस में गुणा कर लो पच्चीस, चौबीस पच्चीस का गुणा करो, दो बार में इसलिए कर रहे जिससे आसान हो जाए। तो पच्चीस चौका सौ, हासिल आया दस, और पच्चीस दूना पचास, दस साठ, छः सौ। अगर वहां चौबीस पंचे करोगे फिर पांच से गुणा करोगे तो कठिन हो जाएगा। नो डाउट किसी को? विशाल प्रजापति शुरू में बताया था स्टार्टिंग में, हिंदी में बोलते हैं लघुत्तम समापवर्त। बबीता कुमारी, आप वही बबीता हैं जो क्लास लेके लड़ाई करी थी दिनेश सर से, वही हैं कि कोई और? भाई कुछ ऐसे बच्चे होते हैं ना जो कुछ ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं, वो क्लास ज्वाइन करने के बाद क्या करते हैं, ईमेल आईडी पासवर्ड सब भूल जाते हैं।
फिर कहते हैं कि हमें ना तो ईमेल आईडी पता है ना पासवर्ड पता है, लेकिन हम क्लास ज्वाइन किए तो हमें मिलनी चाहिए। बताओ, एप्लीकेशन में लाखों बच्चे हैं, उसमें कहाँ खोजेंगे तुम्हें, हम कैसे देंगे? और कोई भी नया अगर कोर्स एक्टिव होता है तो उसकी एक संख्या बढ़ जाती है, उसका हमें हर जगह चार्ज पे करना होता है। तो नया ईमेल आईडी या नया सिस्टम पे फिर दोबारा एक्टिवेट करना मतलब नया कोर्स देना, भाई बहुत खर्चा आता है हर चीज़ में, समझिए आप बात। चलो ठीक है, फिलहाल आगे बढ़ते हैं। क्लास में जो पीछे पढ़ा था आपने नौ नंबर में क्या पढ़ा था बताइए, जवाब दीजिए, पीछे आपने क्या पढ़ा था? उसके पहले एक सवाल बताइए, साथ साथ में दोनों बताइए। पहला सवाल ये है कि क्या थ्री प्लस थ्री फोर थ्री ये परिमेय है या अपरिमेय? ये परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है? जवाब दीजिए। सभी का कमेंट मैं देखूंगा अगर अगले आप हमारे साथ तीस मिनट तक जुड़े रहेंगे। <coughs> ये घनमूल का चिन्ह है। आइए ठीक है, बहुत अच्छा, कुछ बच्चों ने कोशिश किया है। पिछली क्लास में एलसीएम एचसीएफ पढ़ा था, बहुत अच्छा। लक्ष्मी जी आपका कमेंट आ रहा है, पूजा, सुशील, मोहित, पंकज, सुमन, छोटू, आरती सिंह। चलिए ठीक है, ये रेशनल नंबर है, ये परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या इसलिए है क्योंकि इसका तीन ऐसे आप जोड़ेंगे, इसका घनमूल निकालेंगे सात आएगा, होता है ना। ये जोड़ेंगे दस आएगा, दस बटा एक लिख सकते हैं, equal P upon Q. So you can say this is a rational number. क्या है ये? रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान, नॉट बातचीत। चलो एलसीएम एचसीएफ में कल भाग विधि बताया था कि गुणनखंड विधि, या दोनों बताया था? दोनों विधि बताया था ना शायद। कल मैंने एचसीएफ भाग विधि से नहीं बताया था, है ना। और एचसीएफ के बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं हुई थी, सिर्फ एलसीएम के बारे में हुई थी। चलिए ठीक है, अगर आपको भी गणित सीखना है तो अगले आधा घंटा कम से कम आपको देखना है ईमानदारी के साथ।
तो एक छोटा सा सवाल मैं कर लूं इसी पर लगे हाथ। मुझे ये बताओ कि तेरह, छब्बीस और बावन का एलसीएम क्या होगा? आधा मिनट में आप आंसर दे लेंगे अगर कल आपने देखा था तो। एलसीएम क्या होगा? सभी बच्चे क्लास को फटाफट लाइक शेयर करें बाबू, आपकी जिम्मेदारी है। देखिए मैंने कहा कि ये पेड बैच का मैं फ्री कंटेंट टोटल दूंगा, यहाँ पे आप लाइव आओगे, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है लाइक शेयर करना। आइए मेन पॉइंट पे आओ। इसका आंसर होगा 52, सॉरी हाँ 52 ही तो क्या सॉरी उसमें, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने कहा था, कल ही बताया था कि अगर तीन संख्याएं, पांच संख्याएं या कितनी भी संख्याएं हैं वो ऐसी हैं कि सबसे बड़ी वाली संख्या जो है बाकी सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित है, तो ऐसी स्थिति में उनका एलसीएम सबसे बड़ी संख्या होती है बिना किसी नियम कानून के। कर लो, खत्म। चलो ठीक है, बढ़िया है। तो करें क्या अभी हम एचसीएफ पढ़ लेते हैं ना। हम्म, भाग विधि से एचसीएफ। आंसर क्या होगा? 52। जो बच्चे बेसिक गणित सीखना चाहते हैं उनके लिए दिवाली ऑफर है, इसे ध्यान से देखें और नोट कर लें। बिल्कुल जीरो से इसमें सिखाया जाएगा, एकदम शून्य से, और वो प्यार से घर बैठे बैठ मतलब सीख सकते हैं। इसमें लाइव भी देख सकते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो कोर्स भी मिलेगा। अभी थोड़ा तबीयत वगैरह गड़बड़ होने की वजह से कुछ डिस्टर्ब चल रहा था। हमारी कोशिश है दिवाली बाद बहुत बेहतर हो जाएगा सब। तो ज्वाइन करें बिल्कुल शून्य से, दिवाली पे नब्बे परसेंट तक की छूट है। संपर्क करिए, नंबर नीचे चल रहा है। आज का टॉपिक अब पढ़ेंगे आप भाग विधि से क्या, एचसीएफ। ओके चल भाई, बहुत ही छोटी छोटी संख्याएं लेंगे पहले हम। जैसे पहला दो दो संख्या के बारे में बात करेंगे। जैसे मान लीजिए पहला मैंने ले लिया चार व सात का ना, हम्म कर लो, ठीक है, एचसीएफ। देखिए आंसर सबसे पहले मैं बता देता हूं, फिर मैं इसको करूंगा आगे, ठीक है।
बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा पार्टी। चलो देखो बाबू, ध्यान से समझना। सबसे पहले हम आंसर की बात करें, क्योंकि ये बहुत ही छोटी संख्याएं हैं, लेकिन हमारा बताना मजबूरी ये है कि हम जीरो से सिखाते हैं, पढ़ाते नहीं हैं। तो हम सब चीजें बताते हैं छोटी से छोटी, जितना मुझे पता होता है। हमें पता होता है कि अधिकांश लोगों को मालूम है, लेकिन फिर भी देखिए आदत मेरी है ना ऐसी बताना। सात और चार, ये दोनों ऐसी संख्याएं हैं जिनका आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। एक वन है जो सबका कॉमन फैक्टर होता है, उसकी कोई इज्जत नहीं होती, उससे कोई मतलब नहीं। वन को छोड़कर कोई और कॉमन फैक्टर नहीं है। अगर ऐसी कंडीशन है कि उनमें कोई कॉमन फैक्टर ना हो तो उनका एच सी एफ हमेशा वन होता है। यानी हमें उत्तर तो पता चल गया, इसका वन आंसर आएगा, लेकिन करेंगे कैसे देखो, छोटकी संख्या से बड़की संख्या में भाग करोगे तो चार एकम चार, घटाओगे क्या आएगा तीन, सही है। अब देखिए ये है भाजक, ये है भाज्य, यानी डिवाइजर है, डिविडेंड है, क्वोशिएंट है, रिमाइंडर है। जैसे अभी प्रेजेंट टाइम में आप लोग क्या हैं, अपने मम्मी पापा के बेटे बेटियां हैं। अगले आने वाली जनरेशन में आप लोगों की शादी ब्याह हो जाएगा, सब लोगों की लड़के बच्चे हो जाएंगे, तो आप लोग क्या हो जाएंगे, पेरेंट्स हो जाएंगे, फिर बच्चे वो हो जाएंगे, है ना। ऐसा काहे को बता रहे हैं, ऐसा यहाँ है, ये यहाँ क्या है, भाजक है, ये भाज्य है। इनका हो गई, इनकी जनरेशन पूरा, इनका जो था हो गया कम। अब अगला स्टेप होगा, अगले स्टेप में क्या होगा, जैसा मैंने अभी बताया। अब अगली जनरेशन ये, यहां पर जो ये शेषफल आया था ये बन जाएगा भाजक, भाजक। और क्या, जिस संख्या से आपने भाग दिया था ना, वही तो ये यहां आ जाएगी। क्यों भाई, यही तो करते हैं ना। यानी जो पूर्व में भाजक था वो यहां भाज्य बन गया, समझ रहे हो ना। जो यहां काटता था किसी संख्या को वो यहां खुद कट रहा है। ये वक्त का खेल है, समझ रहे हो ना। आज तेरा है तो कल मेरा होगा। जो यहां संख्या को डिवाइड कर रहा था वो यहां डिवाइड होगा। तो फोर वन जा, सॉरी थ्री वन जा थ्री, घटाओगे कितना आएगा, एक। अब देखो समझो यहाँ पे ये कितना आया वन ना, ये तरीका आगे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। अब जो यहाँ वन आया है ये बन जाएगा भाजक, ये भाजक बन जाएगा, ये तीन बन जाएगा भाज्य। अब एक तीन या तीन, हमारा उद्देश्य था शून्य शेषफल लाना, और लास्ट में जिससे शून्य आएगा भाग करने पर वही आंसर होगा। तो लास्ट में मेरे यारों यहाँ पर जो जीरो आ रहा है वो किससे आ रहा भैया, वन से। तो वन क्या है, एच सी एफ।
समझ रहे हो ना? आप कहोगे भाग तो तीन से भी किया था, चार से भी किया था, तो क्या सब, तो क्या सब एच सी एफ है? नहीं। देखो अक्सर गांव देहात में या शहर में नॉर्मल तरीके से जो शादियां होती हैं उनमें बहुत सारे रिश्ते आते हैं शादी तक, बीसों पचासों, लेकिन लास्ट में जिससे हो जाती है वही हस्बैंड वाइफ होते हैं। समझ रहे हो ना? ऐसा नहीं भाई वो भी देखने आए थे तो भी हस्बैंड हो गए, उनके भी रिश्ता गया था तो भी वाइफ हो गए, ऐसा नहीं होता ना। जहाँ हो जाती फाइनल वही होता है ना। वैसे इसमें क्या है, ये सब देखने वाले हैं, ये शुरू में आए थे लेकिन जीरो नहीं आया, मतलब शेषफल शून्य नहीं हुआ, तो फाइनल में आंसर जिससे जीरो आया शेषफल वही उत्तर माना जाता है। समझ में आया ना? अब बताओ, अच्छा एग्जाम्पल था ना, एक बार कमेंट जरूर करना। रोहित आप आए हो कि नहीं? हमारे कमेंट मॉडरेटर आजकल जो है बहुत लापरवाही कर रहे हैं, ये आते नहीं हैं। चलो बहुत अच्छा, तो ये चीज़ समझ में आया, यानी चार और सात का एचसीएफ कितना आया? वन। किसी को कोनो तकलीफ, कोनो दुख दर्द इस क्लास में क्वेश्चन में नहीं ना? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर अगला देखा भैया, काहे एम गंदा करें, अगले ना बढ़े आगे पेज में, जो होगा देखा जाएगा। <coughs> भैया क्वेश्चन नंबर दो या तीन कुछ भी लिख लो। चलो अब मुझे ये बताओ कि संख्या सोलह व चौबीस का एचसीएफ, कल मैंने एलसीएम ज्यादा बताया था, आज एचसीएफ की बारी है। क्या करेंगे? भाग विधि से, ध्यान से देखना है, प्यार से देखना है। इसमें कितने लोग इसका आंसर दे लेंगे? हाथ उठाओ। यस, वेरी गुड, बहुत अच्छे, लगभग तीस परसेंट। आओ चलो देखते हैं, भाग विधि से करना है। अभी हम टू टू नंबर ले रहे हैं, दो दो संख्या। याद रहे जिंदगी में सीखने में कभी शर्म नहीं करनी चाहिए, और अगर वो शर्म करता मैं तो आज तुम्हारा कर्म गड़बड़ हो गया होता। मतलब ऐसे समझो कि जो हाँ आए हो यहाँ ना आ पाते। PVR Study Allahabad channel पर साढ़े पाँच लाख लगभग सब्सक्राइबर हैं, दस करोड़ से अधिक दर्शक। बड़ी बेइज्जती होती है, जीरो से पढ़ाते हैं, जोड़ घटाना पढ़ाते हैं, इनको और कुछ तो आता ही नहीं है। बड़े बड़े जो हायर एजुकेशन वाले बच्चे मैसेज कॉल करते हैं, सर और कुछ आप पढ़ाइए, ये बेसिक जीरो लेवल कब तक पढ़ाएंगे? हमें पता है वो सब करने वाले बहुत चैनल हैं, बहुत इंस्टीट्यूट हैं, लेकिन तुमको शून्य से सिखाए कोई ऐसा चैनल यूट्यूब पे खोज लेना जिसमें इतने ज़्यादा मात्रा में अगर स्टूडेंट जुड़े हैं, हाँ कोई नहीं मिलेगा। कोई दस बीस वीडियो डाल दिया होगा, कोई चार छः वीडियो डाल दिया होगा, लेकिन रेगुलर कोई पढ़ाए ऐसा कोई चैनल पा जाना तो मुझे बताना। समझ रहे हो ना? तो सीखने में और सिखाने में दोनों जगह शर्म नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल दिल खोल के सीखना चाहिए। चलो देखो, सबसे छोटी संख्या से बड़की संख्या में भाग करेंगे, अगर हम दो बार ले जाएंगे तो ये हो जाएगा ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगा, मामला हो जाएगा गड़बड़। तो फिर वन टाइम ले जाएंगे, वन टाइम ले जाएंगे, इनको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो पता है कितना आएगा, आठ आएगा ना। इसमें से एक उधार जाएगा या फोर्टीन, फोर्टीन में से सिक्स जाएगा तो एट, यानी चौदह में से छः गया आठ। तो भैया पहली दफा ये जो भाजक थे ये भाज्य थे, ये शेषफल थे। अब दूसरी दफा में जो शेषफल है ना ये भाजक बन जाएंगे, और जो भाजक थे वो भाज्य बन जाएंगे। समझ रहे हो ना? इस टाइम आजकल जो घर में बहू आई है ना, कल को सास बनेगी। समझते जाओ एग्जाम्पल साथ साथ में। चलो देखो अब इसमें कितनी बार जाएगा, दो बार। शेषफल जीरो आया। जिस संख्या से भाग करने पर शेषफल शून्य आ रहा है वही आंसर है। हो गया एच सी एफ आठ। ये है भाग विधि से एच सी एफ करना। बहुत अच्छा, learning is target, very good. Sona comment आ रहा है आपका, राहुल शर्मा, हरे कृष्णा इनका नाम है, विजय चौहान, अनवी, समरीन, सभी का कमेंट आ रहा है। आ, समरीन, शोभित, पंकज, सुमन, अजय, सुषमा और ऐसे कुछ आदि आदि अनादि नाम थे जो रेगुलर क्लास में आते हैं। उनको कुछ पार्ट जो पीछे प्राइवेट है नहीं मिल रहे थे, उनका लिंक उन्हें भेज दिया गया ईमेल पे, ठीक है। और हाँ, अगर आपको ईमेल पे लिंक ना मिला तब भी आप PVR study channel में अगर प्लेलिस्ट में जाएंगे, ये वाली बैच में, विंटर वाली में, या वीडियो वाले सेक्शन में जाएंगे, लाइव वाले में, अपनी उसी आईडी पे जाएंगे जो हमें दिया है, तो वहां पे प्राइवेट वीडियो भी आ जाएगा, आप देख पाएंगे। लेकिन अगर ईमेल आईडी चेंज किया तो नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि हमने आपको एक्सेस दिया है प्राइवेट तरीके से अलग से, क्योंकि आप रेगुलर क्लास में आते हैं तो बीच की गायब क्लास आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलो भाई अगला नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन या चार। आगे देखो यहाँ पे संख्या, अभी दो दो संख्या की ही बात कर रहे हैं ना, फिर ज्यादा दो से ज्यादा संख्या की बात बाद में करेंगे। चलो जैसे मैंने ले लिया बत्तीस, वाह।
यस, आवाज आ गई मेरी? ये डिस्चार्ज हो गया, ये इसका सिस्टम हो गया गड़बड़। ये मैंने लगा लिया टेम्प्रोरी आज के लिए ओनली, बाकी मैं कान में कोई चीज घुसाड़ता नहीं है। <clears throat> आ गई ना? चलो भाई, वन मिनट वेट का टाइम खत्म। अब तेज आई होगी उससे। तो बत्तीस हुआ एक सौ बावन जो भी है वगैरह वगैरह, इसका एच सी एफ करेंगे। चल भैया आजा। बत्तीस से भाग करेंगे वन फिफ्टी टू को। इसमें वॉइस रिटर्न हो रही है क्या? चलो भाई, इनका क्या करेंगे, भाग करेंगे। अब बत्तीस का हमें टेबल नहीं आता है। अगर आपको ये भाग करनी नहीं आती तो कमेंट करके बताना, हम आपको एक वीडियो देंगे जिसमें हमने बड़ी बड़ी संख्याओं का भाग सिखाया है। तो भाई साहब तीन का लगभग इसमें पांच बार जाएगा एवरेज, तो हम इसको पांच बार ट्राई करते हैं। पांच बार ले जाएंगे तो पांच दूना दस, हासिल एक, पांच तीन पंद्रह, एक सोलह, ज्यादा हो जाएगा, सीधा सीधा चार बार जाएगा। चार दूना आठ, चार तीन बारह, एक सौ अट्ठाईस आएगा। घटा लो आपस में, बारह में से आठ गया चार, इसमें से एक उधार गया था, ये बचा है चार। ओके, जो पहली बारी में शेषफल था अगले टर्न में वो भाजक बन जाता है, ठीक है, संख्या। और पहले स्टेप में जो संख्या भाजक होती है वो दूसरे स्टेप में भाज्य बन जाती है, मत भूलना इसे। ऐसे खींचोगे ऐसे तो ये बत्तीस जो वहां भाजक था यहाँ भाज्य बन जाएगा। इसमें इसका भाग वन टाइम जाएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। घटाओगे बारह में से चार जाएगा आठ, बस आठ ओनली आठ। फिर क्या करोगे मेरे भाई, अब फिर वही तरीका अपनाओगे जो अभी तक आपने देखा था।
जो संख्या भाजक थी अब वो संख्या क्या हो जाएगी, जो संख्या यहाँ पे थी शेषफल वो हो जाएगी भाजक, और जो यहाँ पर आई थी भाजक के रूप में बत्तीस के लिए वो यहाँ आ जाएगी। तो एच सी एफ क्या आएगा, आठ। ऐसी संख्या जिससे लास्ट में भाग करने पर जीरो शेषफल आया वही एच सी एफ होती है। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा है? प्रतिमा आ रहा समझ में? संगीता यादव, स्नेहा सोलंकी, अजय सिंह, रूबी यादव, प्रिया शुक्ला, पूजा शुक्ला, नंबर पे संपर्क करिए अन्य इंक्वायरी के लिए। चलो भाई, तो ये भाग विधि से एचसीएफ है। एचसीएफ का मतलब मैं कल ही सिखा चुका हूं। एचसीएफ ऐसी संख्या होती है जिससे भाग करने पर दी गई जो मुख्य संख्याएं हैं वो पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए, और हाँ वो बड़ी से बड़ी संख्या होनी चाहिए जिससे भाग करने पर वो पूरी तरह डिवाइड हो, उससे बड़ी और फिर कोई संख्या ना हो। समझ रहे हो? एक छोटी सी बात बताऊं आपको, इधर देखो, इधर देखो, तुम समझो पहले भाई, समझो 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 समझो। जैसे मान लो कि ये क्वेश्चन है, संख्या है चालीस व अस्सी का एचसीएफ, ठीक है, समझना। मैंने कहा एचसीएफ वो संख्या होगी जिससे भाग करने पर दी गई ये दोनों संख्याएं पूरी तरह विभाजित हों। तो यहाँ पे सवाल ये है कि ऐसा तो भाई साहब भाग करने पर दो से भी विभाजित है चालीस और अस्सी दोनों, चार से भी है, पांच से भी है, हाँ बीस से भी है, बीच में और भी संख्याएं हैं, दस भी है, दस भी है, फिर आठ आठ बीस भी है और चालीस भी है, लेकिन इनका एचसीएफ क्या होगा पता है? इनका एचसीएफ चालीस होगा। क्यों? क्योंकि जो चालीस है ये एचसीएफ इसलिए होगा क्योंकि ये सबसे बड़ा विभाजक है, बाकी ये सब बच्चा है इसके आगे। समझ में आया ना? तो HCF means highest common factor, ये सभी कॉमन फैक्टर हैं बट हाईएस्ट नहीं है। समझ रहे हो ना? जैसे ssc सीजीएल का एग्जाम देने सभी अभ्यर्थी जाते हैं तो सभी अभ्यर्थी हैं, परीक्षार्थी सभी हैं, लेकिन जो हाईएस्ट स्कोर करता है, जो सेलेक्ट होता है, उसको नौकरी मिलती है। ऐसा नहीं कि हम भी पेपर दिए थे तो फिर हम भी पाई जाएंगे नौकरी, ऐसा नहीं होता है। आया सभी को समझ में? तो मेरा मता, मतलब बताने का था कि एचसीएफ होता क्या है ऐसे लोगों के लिए जिनको गणित नहीं आती।
चलिए, आज कोई कह रहा था कि आप पढ़ाते समय जो है मुंह सात तरह का बनाते हैं, उसका कारण क्या है पता है? कि तुम्हें कुछ तो नया दिखना चाहिए। हमारा मुंह दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है तो फिर थोड़ा तो चेंज होना चाहिए ना। और माइंड हमारा जो हमेशा क्या चाहता है, चेंज चाहता है, है ना। तो अब ये तो दो संख्याएं थी, तीन संख्या पच्चीस, पचपन व पचासी का चलो बताओ इसका आंसर क्या आएगा, जवाब दीजिए फटाफट। चलिए देखिए यहाँ पर एक से अधिक संख्याएं, तो कैसे करेंगे समझना थोड़ा प्यार से अच्छे से। यहाँ पे तीन संख्याएं हैं ना, ऐसे अगर एक से अधिक संख्याएं हो, तीन हो, पांच हो, चार हो, कुछ भी हो, सॉरी एक से अधिक नहीं मतलब दो से अधिक, तो ऐसी दशा में भाग विधि से एचसीएफ में थोड़ा सा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं भाग तो दो ही ठोरे से होगी तो तीन ठीक कहाँ होगा। हाँ, वैसे शादी भी दो ही लोग में होती है ना, लेकिन एक्स्ट्रा अफेयर में तीन चार शामिल हो जाते हैं ना, होते हैं ना, तो वैसे ये भी होता है, भाग दुइये में होती है लेकिन एक एक्स्ट्रा अफेयर हो जाता है। देखो कैसे, सबसे छोटी वाली संख्या से भाग करते हैं पहले मजल की संख्या, ठीक है भैया, बड़की वाली संख्या छोड़ देते हैं एक्स्ट्रा अफेयर के लिए। ये कितना हुआ, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे फाइव आएगा, मतलब घटाओगे। जैसा कि मैंने कहा इस जनरेशन में जो लड़के बच्चे हैं अभी अपने माँ बाप के, अगले जनरेशन में वो माँ बाप बन जाएंगे, है ना। तो वैसे क्या है, फर्स्ट स्टेप में जो संख्या भाजक थी वो अगले स्टेप में भाज्य बन जाएगी, यानी यहाँ पे क्या होगा फिर अब चेंज, ये ऐसे होगा और ये संख्या यहाँ आ जाएगी, यानी यहाँ पे ये भाजक थी यहाँ भाज्य हो गई। फिर इससे भाग ले जाएंगे पांच बार, घटाएंगे जीरो। अब कुछ लोग कहेंगे आंसर तो पांच आएगा, नहीं अभी नहीं आया। अगला देखो, समझो पहले। अब इसको जो हम भाग करेंगे ना, ए दादा समझा बताओ बताइए, रुका रहा, अब जो लास्ट में फाइनल हुआ, देखो ऐसे हुआ ये, जैसे मान लो ssc सीजीएल में तीन चार स्टेप होते हैं, टीयर वन, टीयर टू, टीयर तीन परीक्षा होती है ऐसे ऐसे, तो उनको छांटा जाता है स्टेप बाय स्टेप। पहले बड़ी छन्नी में झाला जाता है, फिर छोटी छन्नी में, फिर उससे छोटी में महीन महीन निकाला जाता है। तो फाइनल में जो कुल से निकल जाता है ना, उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इंटरव्यू वगैरह जो जो होता होगा आगे चल के, कुछ पोस्ट में इंटरव्यू भी होते हैं, कुछ में नहीं होते हैं, वो डिपेंड करता है अकॉर्डिंग टू के कैटेगरी, मतलब कैसे सिचुएशन है। तो मेरा कहने का ये मतलब, इसको आप ऐसे मान लो कोई ऐसी परीक्षा है जिसमें दो स्टेप उसके निकल गए, प्री और मेंस निकल गए, लेकिन अभी इंटरव्यू बाकी है, ठीक है। तो जो दो संख्याएं हैं उनको भाग कर लेते हैं, तो मतलब हमारा प्री मेंस हो गया दो तीन स्टेप में जो भी। इंटरव्यू का मतलब अगर दो से ज्यादा संख्या थी तो जिसने इंटरव्यू क्लियर किया है, सॉरी इंटरव्यू नहीं मतलब परीक्षा जिसने क्लियर किया, इंटरव्यू में वही तो जाएगा ना, परीक्षार्थी तो बहुत बैठेंगे, लेकिन जो प्री मेंस क्लियर करेगा इंटरव्यू के लिए वही जाएगा। तो वैसे इसमें भाग पच्चीस से भी हुआ है, पांच से भी हुआ है, कुछ ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें चार पांच संख्या और होंगी ऐसे, लेकिन अगली बची संख्या को आप उसी संख्या से भाग करेंगे, एकदम लास्ट वाली संख्या से, लास्ट वाला भाजक, ठीक है। जैसे ये पांच है, जहां जीरो शेषफल आएगा उसी से भाग करेंगे, समझ में आया ना। नहीं तो तीन चार पांच भाजक ऐसे हो जाएंगे, तुमको हम पहले वाले से कर दें, चौबीस से भाग कर दें उसको, तो गड़बड़ फिर नहीं होगा। अगर तो का बहनों ना समझ में होता है ना, तो तो का डायरेक्ट ब्रह्मास कोचिंग पढ़ाई पड़े। चलो देखा इधर पचासी, पांच एक कम पांच, घटाएंगे तो तीन, ऊपर से उतारेंगे पांच, पांच सत्ते पैंतीस, भैया सही है ना। कंप्लीटली डिवाइड हो गया, यानी इसके स्टेप हो गए क्लियर। फिर क्या हुए, आंसर आ गया ये एच सी एफ बराबर पांच। एक चीज और याद रखना, हर जगह ये लागू नहीं होता। कहीं कहीं आपने पांच से भाग भले किया था तो जरूरी नहीं कि जो यहाँ आया था लास्ट वही आंसर आएगा, नहीं, चेंज हो जाता है। अगर ये पांच से पचासी डिवाइड ना होता तो आंसर कुछ और आता, समझ रहे हो ना। मान लीजिए पचासी की जगह पर हम कर दिए नब्बे, नहीं ये भी कट जाएगा, बानवे कर दिए, मान लो मैंने बानवे कर दिया, अब बानवे कर दिया होता तो आंसर पांच नहीं आता, कुछ और आता। आ रहा है अजय सिंह, निधि यादव, शिल्पी, सुमन कुमार। अभी मैंने कहा था कि कुछ लोगों को जो है मैंने लिंक दे दिया है प्राइवेट क्लासेस जो कर दी गई है पिछली, तो कुछ लोग कह रहे हैं मेरा नाम बोले हमें तो नहीं दिए। अरे चच्चा तुम्हारे नाम के लाखों हैं इस दुनिया में, दुनिया तो छोड़ो देश में, भारत में, और उत्तर प्रदेश हमारा एक ऐसा प्रदेश है जो कई देशों की जनसंख्या से ज्यादा बड़ा है, समझ रहे हो ना। तो आपके नाम के बहुत से लोग हैं, आपके नाम के कांटेक्ट नंबर हमारे फोन में कम से कम सौ होंगे, उससे कम नहीं होंगे।
तो हो सकता है आपको नहीं कहा। दूसरा, एक कोई स्टूडेंट कमेंट कर रहा है कि आप ऐसा एग्जांपल क्यों देते हो, मुझे हंसी आ जाती है, लोग मुझे देखने लगते हैं घर वाले, ये पढ़ रही कॉमेडी देख रही। देखो भैया, पढ़ाना एक अलग चीज है, सिखाना अलग चीज है। ये गणित ना बड़ी बोरिंग कड़वी होती है, इसको थोड़ा मीठा बनाने के लिए उसमें कुछ मिक्स करना पड़ता है। इसे देखिए प्यार से एक तरफ से। तो अब क्या करें, और क्वेश्चन दें, क्वेश्चन नंबर नंबर का डालें भैया। हम्म, पांच। चलिए लिखिए, अगला लिखिए, अभी कुछ और टाइप के देखिए। जैसे मान लो मैंने ले लिया पंद्रह, हाँ पचास भी ले लिया, चलो, और हम एक और ले ले रहे हैं, का बताया तुम्हें, रुको रुको रुको, तुम्हें कुछ नया बताता हूँ जो अभी बताया था उस पे। ये ले लिया फाट, का है पचास लो, ठीक है। इतना गंदा भी काहे को लिख रहे हो फिर, सुंदर था लिखो ऐसे। अब इनका एचसीएफ दोनों का क्या आएगा पता है आपको, पांच आएगा, पांच। लेकिन हम पांच आंसर नहीं निकालने वाले हैं, क्यों? क्योंकि अगली संख्या ऐसी देंगे जो पांच से नहीं कटेगी। देखो अगली संख्या कौन सी दे दें जो पांच से ना कटे, क्या काटा, चला चला काटा। अब इसका एचसीएफ क्या आएगा, देखो बहुत आसान तरीका निकालने का, पता है आपको। इनमें तीनों में देखो कोनो कॉमन फैक्टर हो रहा है क्या? हाँ, इन दोनों में तो हो रहा बट इसमें नहीं हो रहा है। इनका एचसीएफ वन आएगा जहां तक मुझे पता है, वन। चलो आओ देखते हैं का एचसीएफ भाग विधि से। चलो भैया देखा तो भैया आवा भैया आवा आवा चला पंचो देखा। थ्री बार जाएगा, पंद्रह तिया पैतालीस, इनको घटाओगे पांच आएगा। अब पांच क्या हो गया <coughs> भाजक, पंद्रह क्या हो गया भाज्य, पंद्रह खत्म। मैंने कहा था कि लास्ट में उस संख्या से फिर अगली संख्या को भाग करेंगे जिससे भाग करने पर यहाँ जीरो आया था, वो संख्या पांच थी। अब इस पांच से चवालीस को भाग करेंगे, पांच अठे चालीस, घटाने पर आ गया चार। वो प्रक्रिया फिर से इधर भी रिपीट हो जाएगी। अब ये जो भाजक था वो भाज्य बन जाएगा, ठीक है। तो चार एक कम चार, घटाओगे एक आएगा। अब ये एक हो जाएगा भाजक, ये चार हो जाएगा भाज्य, तो एक चौका चार, घटाओगे आएगा शून्य। लास्ट में फाइनल जीरो आया है वन से, एच सी एफ वन आएगा। तो कल लोग का हम पहलन बता दिए रहे कि एक आए ना।
देखो एक कड़वी बात बताएं, जब मैंने बैच शुरू किया था उस दिन लाइव क्लास में लगभग 200 प्लस बच्चे थे, समथिंग ऐसे। आज 10वीं क्लास है। देखो किसी चीज के बारे में सोचना ही बड़ी बात नहीं है, जोश एक बार जगना बड़ी बात नहीं, कुछ देर चलना चाहिए, समझ रहे हो? कहने का मतलब ये, एक बार तो आपके दिमाग में बहुत जोश उत्साह आती है, मैथ सीखेंगे हम, फोड़ देंगे तोड़ देंगे। हाँ, 10 क्लास में देखो कितने लोग ठंडे हो गए। सब लोग पूरा धैर्य नहीं बना के रख पाते। जिंदगी में कहीं कहीं धैर्य बहुत जरूरी होता है। उनको लग रहा था कि 2 मिनट में देख लेंगे हम सीख जाएंगे गणित, ऐसा नहीं होता। 60 वीडियो नहीं है, यहाँ कुछ दिखाना नहीं है, गंदा गुंदा ला के दिखा दे 30 सेकंड में सीख जाओ। 60 वीडियो नहीं होगी थी मैथ। आज बच्चे काफी संख्या में कम है, तो जब नया बैच आता है उस समय जितना धूम होती है, फिर कुछ दिन बाद ठंडा हो जाता है मामला। क्यों? क्योंकि हर कोई नहीं सीख पाता, हर कोई सीख जाएगा, हर किसी को नौकरी मिल जाएगी तो बेरोजगार कौन घूमेगा? हम्म, वही हाल है। देखो आज क्या है, और वही बच्चे जो एप्लीकेशन में आ गए वो कितना प्यार से पढ़ रहे हैं, उसमें संख्या नहीं कम होती क्योंकि वहां पे फीस जमा है। तो आगे चलें, आ, अब तो कर लेंगे ना, तीन, तीन अंक वाला भी कर लेंगे ना आप। देखिए यहाँ पर समझिए, बताइए संख्या <coughs> 40, 120 व 150 का एचसीएफ, इसमें 1 एचसीएफ नहीं आएगा, नो। 4, 12 और 15 का क्या आएगा जरा देखो एक बार। हम्म, चलो भाई जल्दी करो फटाफट। क्या हुआ, कुछ गड़बड़ हो गया क्या यार? ये संख्या का है वो अचानक मिस्टेक कर रही है, ज्यादा कम। देखिए इनमें क्या करेंगे, छोटकी संख्या से भाग करेंगे बड़की संख्या को, ठीक है। 40 तिया 120, खत्म। अब फिर लास्ट में क्या करेंगे, उसी अंतिम संख्या से जो बड़की संख्या इतनी फर्क की बच रही थी उसको भाग करेंगे। मैंने कहा था एक्स्ट्रा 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 अफेयर ना, कहा था ना, समझो। तो ज्यादा हो जाएगा, 3 बार जाएगा, घटाओगे 30, ठीक है। अब ये 30 हो जाएगा भाजक, और जो पहली स्टेप में भाजक था वो हो जाएगा भाज्य। क्या हो जाएगा वो, भाज्य हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 30 एक कम 30, अ, घटाओगे तो आएगा 10। भाई साहब 10 से भाग करोगे 30 में, 30 यहाँ पे नीचे आ जाएगा, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं, तब ये हो जाएगा शून्य।
तो लास्ट में एचसीएफ वो संख्या होगी जिससे आया है सुनना। छाप लो भैया, फटाफट छाप लो जल्दी जल्दी। मेनका गौतम समझ में आ रहा है? अजय सिंह राजापुर क्रिएटर, अपना नाम रख लीजिए, निवेदन है आपसे, जिससे कि हम पढ़ पाए आपका comment. Vijay Chauhan very good, बहुत अच्छा। रूही यादव, रुचि, प्रतिमा, शोभित, पंकज, कमेंट एक बार किया करिए, कॉपी पेस्ट नहीं। गुस्सा लगती है मुझे खूब ज्यादा है, जैसे अजय हैं, यही खूब ज्यादा कमेंट कर रहे हैं, एक एक कमेंट लिख देंगे अट्ठारह बार। पूजा शुक्ला व्हाट्सएप पर रिप्लाई किया जाता है, हम ही करते हैं, सब्र रखिए, किया जाता है। नाइन फोर वाले पर रिप्लाई नहीं हो पा रहा, उसमें कुछ समस्या है, दूसरे नंबर मैसेज कर दीजिए, किया जाता है, रोज हम रिप्लाई करवाते हैं, हमारी टीम के मेंबर हैं। अगर बचा होगा व्हाट्सएप आज हम चेक कर लेंगे, ठीक है। दो लोग आपका व्हाट्सएप का ही रिप्लाई करते हैं, उसका काम ही यही रहता है। जिनको बिल्कुल फ्री देखना है यूट्यूब पर, ये बैच पूरा फ्री होगा, टोटल फ्री पढ़ाएंगे ये बैच यूट्यूब पे, बिल्कुल पेड कोर्स सब फ्री इसमें, लेकिन ये सिर्फ लाइव चलेगा, ओनली लाइव नौ से नौ चालीस तक, उसके बाद वीडियो नहीं मिलेगा, गायब। आइए कुछ और भी क्वेश्चन, सात आठ नंबर कुछ भी लिख लो भैया, जो तुम लिख सको। दो पाँच तीस व तीन हजार, का लिखिए मैं भाई, बत्तीस पचहत्तर लिख लें का एच सी एफ भाग विधि से एच सी एफ। जिंदगी में जो आपसे जलन करते हैं ना, जलनखोर जिन्हें बोलते हैं, अगर वो कोशिश करके आपको नहीं हरा पाते ना तो साजिश करने लगते हैं। और याद रखें, अगर कोई आपके सफलता को, आपके काम को देखकर साजिश कर रहा है तो समझ लो कि उसकी कोई औकात नहीं है, इसीलिए वो कोशिश नहीं, साजिश कर रहा है। रूही जोशी, आवाज जो नहीं आ रहा था वो पीछे रिपीट कर दिया गया है, वीडियो बैक करिएगा, देख लीजिएगा। आवाज जब नहीं आई थी मुझे पता चल गया था, उस बीच में ज्यादा कुछ नहीं बोला था, ठीक है। और दस बजे वाली क्लास में चलाऊं कि नहीं, क्या कह रहे हो? चलो।
ये मैं पच्चीस तरह की एक्टिंग ऐसे वैसे इसलिए करता हूँ कि देखूं वीडियो चल रहा है कि नहीं, क्योंकि सामने मेरे भी चलता रहता है ना। तो सबसे छोटी संख्या से हम भाग करेंगे पहले मजल की संख्या को। सबसे बड़ा सवाल ये है कि भगवान हम 225 के पहाड़ा तो जनबे नहीं करी, कैसे भाग करब, फिर ही मुसीबत कहाँ जाए है कना। किसकी किसकी ये दिक्कत है, एक बार कमेंट में ईमानदारी से हाँ लिखें। आपको आपके उसकी कसम है, झूठ नहीं बोलना। कितने लोग को सोच रहे हैं कि इसका पहाड़ा नहीं आता, क्या करें? पहाड़ा नहीं पढ़ते हैं जी। तुम्हें क्या लगता है इंडिया है, जुगाड़ू लोग हैं हम लोग। अधिकांश देखिए जो ग्रेजुएशन वगैरह कर रहे हैं उन लोग परीक्षा देने कहाँ जाते हैं? यूपी में देखिए हमारे कितने कॉलेज हैं। बीए करने वाला बंदा मुंबई में कमा रहा है, पेपर उसका यहाँ हो जा रहा है, काफी दिन से चल रहा है, अभी भी हो रहा है, इतना कुछ अपडेट होने के बाद भी अभी भी हो रहा है। तुम्हें क्या लगता है पेपर देता है वो? नहीं, ग्रेजुएशन कर लिया, फार्म डाल दिया गांव में, एसएससी तैयारी करा इलाहाबाद में, पेपर देने चला जाएगा। तो भाग करने के लिए इसका पहाड़ा थोड़ा याद करते हैं, पहाड़ा नहीं याद करते हैं। देखो कैसे इसका पहाड़ा याद नहीं करते, सिर्फ एक अनुमान लगाते हैं। बताओ इतनी अकल तो सबके पास है कि दो सौ और छह सौ में क्या संबंध है, सबको पता है भैया। दो सौ और छह सौ, दो तिहाई छह सौ होता है, इतना जान ही जाओगे। तो ये देखो पच्चीस भी साथ में है, अगर तीन बार हम ले जाएंगे तो छह सौ तो हो जाएगा, साथ में पच्चीस का भी गुणा होगा तीन बार तो पचहत्तर हो जाएगा, यानी तीन बार में छह सौ पचहत्तर आएगा। तो कहने का मतलब ये पहाड़ा हमारा बन गया छह सौ पचहत्तर तीन बार में। लेकिन हम तीन बार ले जाएंगे नहीं क्योंकि ज्यादा हो जा रहा है, तो हम दो बार तो ले जाएंगे बिना पूछे। तो दो बार ले जाएंगे तो कितना होगा पता है आपको? देखो दो सौ पच्चीस है, पहाड़ नहीं पड़ना है, आप इसे दो सौ मान लो, तो दो बार ले जाओगे चार सौ होगा, पच्चीस है तो पच्चीस को भी दो बार कर लो पचास, यानी चार सौ पचास। कितना? चार सौ पचास घटा लो। हमने पहाड़ा पढ़ा कहीं? नहीं पढ़ा ना। चलो देखो इसमें से एक उधार ले जाते हैं, बारह में से पांच गया सात, तो ये पांच, पांच में से चार गया एक। अब ये हो जाएगा भाजक, और ये संख्या जो यहाँ भाजक थी वो हो जाएगी भागफल, भागफल नहीं सॉरी भाज्य। देव गौतम समझ में आ रहा है? अजय सिंह तुम्हें कई बार बता दिया था लेकिन तुम मान नहीं रहे हो, तुम्हें मैं ना पांच मिनट के लिए ब्लॉक कर रहा हूँ, क्योंकि तुम चाहते हो ना कि तुम्हें ब्लॉक कर दूं। मैं भी चाहते हो मेरा ही कमेंट दिखे कमेंट में और किसी का ना दिखे, तो तुम आराम कर लो पांच मिनट। चलो अब कितनी बार जाएगा?
एक सौ पचहत्तर का अगर हम दो बार ले जाएंगे तो जानते हो कितना होगा? देखो जुगाड़ बता रहा हूँ, एक सौ पचहत्तर को आप दो सौ मान लो, अगर दो सौ को दो बार ले जाओगे तो चार सौ हो जाएगा। हाँ चार सौ हो जाएगा ना। लेकिन हमने इसमें पच्चीस पच्चीस बढ़ाया था, पच्चीस पच्चीस बढ़ाया था, कम कर लो, दो बार में पचास कम हो जाएगा, कितना पचास, तो मतलब साढ़े तीन सौ ना, साढ़े तीन सौ होगा। एक दूसरा तरीका है, एक सौ पचहत्तर है एक का तुम कल भैया सौ प्लस पचहत्तर, सौ दूना दो सौ, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, साढ़े तीन सौ हुआ ना। चलो तो साढ़े तीन सौ हो जाएगा, दो बार में दो बार जाएगा नहीं, एक बार जाएगा, बस खत्म। अब पचास से भाग कर लो भैया, देखा एकदम छोट होएगा कि ना, कहूँ पहाड़ा पढ़ाई पड़ा एक जगह नहीं ना, दो बार जाएगा तो सौ, तीन बार डेढ़ सौ, चार बार ना जाएगा दो सौ हो जाएगा, घटाओगे पच्चीस आएगा ना, अब ये नीचे आ जाएगा, जीरो शेषफल ना, जिस संख्या से शेषफल जीरो आया है वही संख्या आपके लिए उत्तर लेके आएगी, यानी आपका एचसीएफ आएगा पच्चीस। लिख लो ऐसे अच्छा गंदा जैसे बने। गेहूं का कोनो दिक्कत परेशानी तो बता दिया भैया सब ईमानदारी के साथ बताओ। नहीं ना, डीएलएड वाले बच्चे संख्या में जुड़ते नहीं अच्छी खासी, तो मैं सोच रहा हूँ आज मैं ये क्लास बड़ी चला देता हूँ दो घंटे, फालतू काहे को डीएलएड वालों को पढ़ाऊँ ना, क्यों शेयर वेयर तो करते नहीं वो लोग, नहीं करते हैं। अभी मैं व्यूज देख के आ रहा हूँ, रुको हमें एक मिनट टाइम दीजिए, रुकिए मैं यहीं देख लेता हूँ। डीएलएड वाले शेयर नहीं करते, यहाँ पे संख्या डेढ़ सौ दो सौ चार सौ होती है, वहां पे वो पच्चीस आएंगे बीस आएंगे, रोएंगे आके वहीं बस। नहीं पढ़ाएंगे डीएलएड वालों को आज नहीं पढ़ाएंगे, सिर्फ एप्लीकेशन में पढ़ाएंगे। एप्लीकेशन में वही डीएलएड के सेकंड सेमेस्टर के लगभग कल ही की डेट की बताऊं चार सौ अट्ठाईस बच्चे थे, और वहीं यूट्यूब पे सिर्फ अट्ठाईस से पचास बच्चे थे बस। तो फिर आपका सिर्फ एप्लीकेशन में चलना बेहतर है। ये क्लास चलेगी दो घंटे, एक और टॉपिक पढ़ाएंगे, जिनको पानी वानी पीना पिया और आराम करके आओ। कल पढ़ाएंगे डीएलएड वालों को, ऐसा नहीं नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन आज नहीं पढ़ाएंगे। देखो संख्या पैंतीस पचासी वाह नहीं सही है।
इसका एचसीएफ बताइए, चलिए जल्दी करिए। अच्छा एम एक और रहन का यार, एक मिनट रुको, एम एक और था, रुको रुको रुको, सॉरी छोटा कर लो एक। ये बत्तीस पचहत्तर लास्ट में जिससे कटा था उससे इसको भी भाग करेंगे, फिर जाएगा वन टाइम जाएगा, घटाओगे बारह में से पांच गया सात आएगा। अब क्या होगा, हमें इसको भाग करके खत्म करना है बस। ऊपर से सात उतारेंगे, पच्चीस तिया पचहत्तर, घटाएंगे दो आएगा, ऊपर से पांच उतारो, पच्चीस से कम पच्चीस, उत्तर वही आएगा, उत्तर में कोई चेंज नहीं होगा, बट इसको करना है। <coughs> ठीक है। डीएलएड के सभी सेमेस्टर की क्लास PVR STUDY ऐप में चल रही है। आप PVR STUDY ऐप में जाइए, देखिए के किसी भी सेमेस्टर के छात्र हैं वो ध्यान दें, आपका ऑल सेमेस्टर का पूरा complete recorded batch PVR study app के अंदर है। आप जाइए, ज्वाइन करिए और पढ़िए प्यार से। इसमें डेली पढ़िए, रेगुलर पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। यूट्यूब पे पढ़ना है तो इंतजार करिए, आइएगा, ऐसे पढ़ते रहिएगा। अब न्यू टॉपिक अगला है वर्ग व वर्गमूल, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट। क्या है? Square and square root, square and square root. कितने लोगों को स्क्वायर याद है? आओ देखो, समझो, लिखो इनको, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट।
हल क्या है, छोड़िए। तो छोटी छोटी संख्याओं के पहले आपको वर्ग याद होने चाहिए। जैसे आप यहाँ लिखिए संख्या यानी नंबर, यहाँ पे देखिए इनका वर्ग क्या होता है। जैसे वन, तो वन का वर्ग क्या होगा पता है? ऐसे वर्ग का मतलब उनको दो बार गुणा करना, ऐसे दो तो दो का स्क्वायर ऐसे दो बार गुणा यानी चार, तीन, तीन का स्क्वायर। कमाल है यार, मच्छर बैठ रहा है इस पे, देखो व्हाइट कलर का चिन्ह बन गया ना, ये है टेक्नोलॉजी। चल गया यहाँ पे मच्छर बैठा तो बहुत अच्छा। डीएलएड वाली क्लास में स्वीट हर्ट जी जुड़े हैं, इनका कमेंट आ रहा है। चीकू जुड़े हैं, अंशु जुड़े हैं, मेनका, एमडी मुमताज, महेश, आरुषि पटेल, अजय रुखसार, अब्दुल सलाम इनका नाम है, ऐसे है ना, विक्की। तो आज डीएलएड का नहीं पढ़ाएंगे, आज सिर्फ बेसिक पढ़ाएंगे। इसमें डीएलएड वालों के भी काम का है, लेकिन डीएलएड का सिलेबस नहीं पढ़ाएंगे। चलो भाई, तो ऐसे मुझे आप ये बताओ ईमानदारी से, कितने तक का वर्ग आपको याद है? आगे चल के बहुत हेल्पफुल होगा, आपको स्क्वायर याद होने चाहिए। कितने तक का याद है? झूठ ना बोलना, सच सच बताना। संख्या चार, चार का स्क्वायर ऐसे करोगे तो चार चौक सोलह। ये कम से कम पचास तक आपको ऐसे याद होना चाहिए जैसे आपको आपका नाम याद होता है, आपको आपके पिताजी का नाम पता होता है, आपको आपके गांव का नाम पता होता है। हम्म, अगर कोई आपसे पूछे कि फलाने बताओ तुम्हारा क्या नाम है, तो क्या सोचते हो का आधा घंटा कान खुजवा के हाँ क्या नाम है हमारा, भूल गए? नहीं ना। तो वैसे अगर आपसे कोई पूछे कि तेईस का स्क्वायर क्या होगा तो आप फट से बताओ, ठीक है। चलिए, तो इसी तरीके से आप क्या कह रहे हो, लिखवाऊं मैं इसको क्या? नहीं ना। ऐसे दस का स्क्वायर कितना होगा? दस गुणे दस बराबर सौ। कितने बच्चे चाहते हैं कि मैं इसको लिखवा दूं ऐसे? अगर आप चाहते हो लिखवाने को तो कमेंट में आप लोग हाँ लिख के कमेंट करिए। कमेंट में सभी हाँ लिखें अगर चाहते हैं कि मैं लिखवाऊं स्क्वायर सब एक तरफ से।
लिखवा लिखवा के समझा दूं, अगर आप चाहते हो कि नहीं हम लिख लेंगे, खुद कर लेंगे, इतने सक्षम हैं, तो फिर ना लिख के कमेंट करिए। बस आधा मिनट का काम है, आगे बढ़ते हैं। तो सभी लगभग चाहते हैं कि आप इसे लिख लेंगे, जान लेंगे, कर लेंगे। हम्म, तो चलो फिर आओ, हम कुछ क्वेश्चन आपसे कर रहे हैं, उनका जवाब दीजिए, तब तक हम इसको सेव कर देते हैं पिछली क्लास को पीडीएफ, जिससे आपको टेलीग्राम पे भेजा जाएगा, जो मैं अभी इसके पहले पढ़ाया था, ठीक है। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पेज हो जाएगा तो ये डिलीट हो सकता है, सिस्टम हैंग कर जाता है। मुझे ये बताइए सभी फटाफट, क्या जीरो परमीय संख्या है? शून्य परमीय संख्या है? अगर हाँ तो वाई लिखेंगे, नहीं है तो यन। बताइए, शून्य is a rational number or irrational number? Zero rational number है कि इरेशनल नंबर है? ओह, हम्म, बता लिए। Live ten winter batch basic maths, ये पीडीएफ जो सेव कर रहा हूँ ना, जो अब तक पढ़ाया हूँ सब एक्सपोर्ट हो जाएगा, इसको टेलीग्राम पे भेजा जाएगा बच्चों को। हम्म, अजय सिंह बहुत अच्छा, पार्थ कुमार, सुमित वेरी गुड, लक्ष्मी ठीक है। कॉपी पेस्ट कोई ना करे। अजय आपको मैं एक बार बता दिया था, लेकिन आप <coughs> नहीं सुधरते हो, नहीं संभलते हो, तो क्या करूं। तो इनको मैं अब फिर से बंद नहीं करूंगा, नट फिर से स्टार्टिंग से आ जाएंगे और इनको हम क्लियर करेंगे बस। ये लाइव नंबर आपका है दस, कौन सा है लाइव नंबर? अच्छा बेसिक मैथ है, लेकिन यार इसमें मैं लाइव नंबर भी डालूं, डीएलएड वालों के लिए तो पढ़ाई नहीं रहा हूं, मैं बेसिक पढ़ा रहा हूं। चलो छोड़ो, आगे टॉपिक पे चलते हैं, मेन पॉइंट छोड़ो।
लिखिए लाइव टेन, ये भी टेन में ही आएगा। विंटर बैच basic math, चूंकि आज एक क्लास में दो क्लास पढ़ा दी जा रही ना, दो घंटे हो जा रहा है, इसलिए ऐसा हो रहा है। वर्गमूल और वर्ग, यानी वर्ग और वर्गमूल, ठीक है। तो शून्य एक परिमेय संख्या है जो अभी आपने पढ़ा, सही बात है। जीरो क्या है? एक परिमेय संख्या है। जीरो क्या है? एक परिमेय संख्या है। <coughs> अब बात करते हैं कि इनको करते कैसे हैं, समझना और देखना। वर्गमूल कैसे निकालते हैं। जैसे ये संख्या है, ये उसका वर्ग है और ये है वर्गमूल। थोड़ा देखना इनके जिंदगी में घुस के। संख्या है छोटी सी है जो पांच है, अगर इसके वर्ग की बात करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा पांच का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा पच्चीस। अब जो पच्चीस है अगर इसका वर्गमूल करेंगे तो फाइनल में फिर से आ जाएगा पांच। क्या सीखा आपने? जहां से चले थे वहीं पर आ गए। हम्म <coughs> सुमन कुमार सत्या, हाँ कमेंट आ रहा है। तनु सहरेलू, दीपू, महेश श्रीवास्तव, रुखसार अंसारी, कमेंट सबका आ रहा है। सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक शेयर करें, जल्दी जल्दी लाइक शेयर करें, देर ना करें। चल भैया समझना यहाँ पर वर्गमूल होता क्या है। देखिए वर्गमूल वास्तव में एक ऐसी संख्या होती है जो अपने वास्तविक रूप से थोड़ा भटक चुकी होती है, ठीक है, लेकिन उसको फिर से उसके वास्तविक रूप में लाने के लिए जो प्रक्रिया की जाती है वही वर्गमूल होती है, ठीक है। जैसे संख्या जो 25 थी, या सॉरी 5 थी, 5 का वर्ग किया था तो 25 आया था, और 25 का वर्गमूल करने पर फिर वही आ गया। यानी अगर किसी संख्या का स्क्वायर किया गया है उसका वर्गमूल कर दें तो फिर वो मूल संख्या आ जाती है। यानी इसमें नाम में छिपा है वर्गमूल, यानी जो एक्टिविटी होती है वो वर्ग की गई संख्याओं का मूल प्राप्त करवाता है, ठीक है। उनकी वास्तविक औकात क्या थी, वर्गमूल वही चीज है बस। जैसे संख्या 25 है तो इसका वर्गमूल पाँच आएगा, यानी पाँच का ही स्क्वायर करने पर पच्चीस बना था, समझ रहे हो ना? हाँ? यानी पाँच का वर्ग क्या था, पच्चीस था, और पाँच का जो वर्ग करके पच्चीस आया था, पच्चीस का जब स्क्वायर रूट किया तो उसकी मूल संख्या पाँच आ गई। वैसे सात, उनचास, कितना आएगा, सात, हम्म सात। PVR Study सपोर्ट भैया तुम क्लास में आते नहीं हो आजकल, बहुत लापरवाही कर रहे हो। व्हाट्सएप पे जवाब देना हमें, ईमेल पे, ठीक है? मैं कई दिन से देख रहा हूँ आप अगर नौ बजे आते हो दस बजे नहीं आते हो। अब लंबा लंबा मत लिखना, अरे हम तो रोज आते हैं, प्रूफ रखे हैं, कल भी नहीं आए थे दस बजे वाली क्लास में आप, है ना? आज नौ बजे वाली में नहीं आए थे आप, बताइए क्यों? आपकी जिम्मेदारी है ना कमेंट मैनेज करना। अगला, आप छोटी छोटी संख्याओं के बारे में बात करते हैं विस्तार से। जैसे देखो, मान लो संख्या हो गई पच्चीस, इसका वर्गमूल क्या होगा बताइए। और क्लास को जो है किसी को ब्लॉक मत करिए, आप होल्ड मत करिए किसी को। चलो आगे बढ़े, किसी को कोई डाउट नहीं ना? किसी को होल्ड ना करिए मिस्टर। और हाँ, जिस दिन ना आना रहे बता दिया करिए, ऐसे नहीं चलेगा। आपकी जिम्मेदारी, आपकी ड्यूटी है, ठीक है, कि जो है हम गायब हो जाएंगे अचानक, आज कमेंट रिप्लाई नहीं करेंगे ऐसे वैसे, तो आप बता दिया करिए। ऐसे काम नहीं चलेगा कि जब मर्जी तब गायब हो जाओ, जब मर्जी तब आ जाओ। इसका क्या करेंगे, पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे, फिर दो दो का जोड़ा बनाएंगे, और जोड़ा बनाने के बाद इसमें से एक जोड़ा बाहर आ जाएगा और प्लस माइनस में इसका आंसर होगा, ठीक है। अब ये प्लस माइनस में क्यों होता है, यहाँ पर zero level Maths में ये बताने के लिए जरूरी नहीं है।
आगे बढ़े, अगला देखिए, नेक्स्ट। सभी को दिख रहा है ना? हुँ? ऐसी संख्याओं का ही इस तरीके से वर्गमूल निकाला जा सकता है जो पूर्ण वर्ग हैं। अगर कोई ऐसी संख्या ले लोगे जो पूर्ण वर्ग नहीं है तो फिर उसका वर्गमूल ऐसे नहीं होगा, ठीक है। जैसे देखिए, मान लीजिए मैंने ले लिया 900, तो 900 का वर्गमूल हो जाएगा कि नहीं? इसके पहले 100 का कर लो। 100 का पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अभाज्य गुणनखंड कैसे होगा? दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, ऐसे बनेगा क्या? चलो बताते हैं। <coughs> दो से डिवाइड करोगे 100 को 50 आएगा, फिर 50 को दो से करोगे 25 आएगा, 25 को 5 से करोगे 5 आएगा, फिर 5, ये हो गया 100। हो गया। जोड़ा बनाओ दो दो का, एक जोड़ा से एक ठीक दो, एक ठोरे से एक ठू, ये आंसर आया 10। कोई दिक्कत ना किसी को? नहीं ना? तेजस्वी खांडे, स्क्वायर रूट याद करने का तरीका ट्रिक वाले वीडियो में बताएंगे, इंतजार करिए। इस वीडियो में हम आपको सिखा रहे हैं इस लाइव सेशन में कि आप वर्गमूल कैसे निकालें। अगर आपको कुछ भी नहीं आता तो आप वर्गमूल कैसे निकालें। कुछ बच्चों को इनके फैक्टर करने में भी दिक्कत आ रही, कैसे आ गया ये, तो मैं उसको भी आपको बता दे रहा हूँ। चलिए अगले सवाल में, अगले सवाल में मैं आपको बताता हूँ कैसे आता है ये। समझिए, इसको प्यार से देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिए, चलो। अगर हमें 200 का वर्गमूल करना है तो हम 200 का फैक्टर कैसे निकालते हैं उसको जीरो से दिखाता हूं। आओ, सबसे पहले ऐसे संख्या लिखेंगे, फिर ये देखेंगे कि ये संख्या सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है। देखने में ये संख्या सम लग रही है और भाज्य भी लग रही है, यानी ये दो से पूर्णतः विभाजित है, ये दो के विभाज्यता नियम का पालन भी कर रही है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छह आठ होता है वो दो से पूर्णतः विभाजित होती है, है ना? तो फिर कर लो ना, देर किस बात की है। चलो भैया, दो से भाग करेंगे 200 को, खत्म। ऊपर से एक जीरो उतारो, फिर क्या होगा, जीरो बार ले जाओ, यहाँ जीरो, यो खत्म, एक जीरो दूसरा का उतार लो, ये जीरो, जीरो बार जीरो खत्म। ऐसे होता है ना। यानी हमने भाग दो से किया था, भाजक दो था तो भाजक यहाँ लिखते हैं, और भाग करने पर जो कुछ हमें हासिल हुआ यानी भागफल उसको हिया लिखते हैं नीचे। यही प्रक्रिया सब में चलती जाती है, बार बार मैं इतनी वजह नहीं करूंगा। चल भैया आओ। <coughs> फिर दो से भाग करेंगे जब सौ में तो आएगा पचास, पचास में फिर भैया दो से भाग करबा सब वही तो पच्चीस आए, पच्चीस में पाँच के भाग करबा फिर पाँच में खत्म। बढ़िया। अब यहाँ आप लिखेंगे का पता है तुम्हें, लिखो दो गुणा दो गुणा दो और फिर पाँच गुणा पाँच। इनमें क्या करेंगे अब देखना समझना, दो दो का जोड़ा बनाएंगे। भैया गड़बड़ा ही ज्यादा है का यार ये, इसका तो पूर्णतः वर्गमूल कंप्लीटली आएगा नहीं क्योंकि दो सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। मामला फंस गया, लेकिन फिर भी मैं आंसर बता दूंगा। चलो एक नया क्वेश्चन हो जाएगा, अच्छी बात है। जिनके जिनके जोड़े बने हैं वो बाहर निकल गए, यानी एक दो और एक पाँच। यहाँ देखो एक दो है जिसका जोड़ा नहीं बन रहा है, तो ये कैद ही रहेगा, बाहर नहीं निकल पाएगा, ये ये आजाद नहीं रहेगा, ये ऐसे रहेगा। तो फाइनल में ये दस और ये रूट दो, यही आंसर आएगा, यही आंसर आएगा। समझ में आया? गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो आज दोनों क्लास में बराबर बराबर बच्चे हैं, लाइव डीएलएड वाले में भी और basic maths वाले में भी। <coughs> तीन सौ अस्सी बच्चे इसमें हैं, तीन सौ अस्सी उसमें भी हैं। समझ में आया? ये बिल्कुल वैसे है, ऐसे समझ लो। मैंने बताया था ना, जिनकी जिनकी जोड़ी बन जाती है उनका बहुत सारा काम बन जाता है, जिनकी जोड़ी नहीं बनती, आजकल कुंवारों को मकान मालिक कमरा तक नहीं देते शहरों में, कहते नहीं अपना फ्लैट नहीं देंगे, तुम फैमिली वाले नहीं हो, शादी करके आना। तो जिनकी नहीं बनी वैसे रह जाते हैं। चलो आगे, अब देखो आगे कुछ और भी क्वेश्चन जो आसान हो। हाँ, सोलह का वर्ग कितना होगा पहले तो ये बताओ सभी लोग, हमें नहीं आवाज बताओ।
सोलह का वर्ग कितना होगा? आइए एक ट्रिक बता देता हूं आपको, इसी में लगे हाथ। मान लीजिए कि सोलह का पहाड़ा हमें नहीं आ रहा है, स्क्वायर करना हमें आ ही नहीं रहा है, तो क्या करेंगे पता है तुम्हें? पहले किनारे किनारे का गुणा करिए ऐसे, तो छह छह छत्तीस का छह हाफिल आया तीन, हाफिल आया तीन। इनका तिरछा गुणा करिए, एक छक्का छह और एक छक्का छह, यानी छह और छह दोनों में आ रहा है, तो बारह, बारह और तीन यहाँ हासिल आया था पंद्रह, पंद्रह का पांच हासिल आया एक, हासिल एक, लास्ट लास्ट का गुणा करो, एक एक कम एक और एक हासिल दो, दो सौ छप्पन, सही है ना? <coughs> ग्यारह बजे के पहले बंद नहीं होगी। जिनको सोना है जाके सो जाओ। जिंदगी में कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। स्वर्ग पाने की इच्छा रखते हो तो पहले मरना पड़ेगा। ऐसा नहीं भगवान हमें जमीन पर स्वर्ग दे दो, नहीं, समझ रहे हो ना? तो ये मत कहो क्लास बंद कर दीजिए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, कदापि नहीं होगा। हम लोग कुंवारे लोग हैं, शादीशुदा नहीं है, रात में हम लोग फ्री रहते हैं। चलो देखो इधर, अभी देखो नीतीश बाबू ने ऐसा कोई बयान दिया था, माफी मांग रहे हैं वो, लेकिन उनका कुछ और गहरा वाला था। तो सोलह का मैंने क्या किया था, दो सौ छप्पन, इसका वर्गमूल <coughs> कितना आएगा? चलो आगे देखो, इनका पहले फैक्टर करेंगे। दो सौ छप्पन का फैक्टर, दो सौ छप्पन का फैक्टर कितना आएगा? आप इसे दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा पता है? दो एक कम दो, दो दूना चार, दो अठे सोलह, एक सौ अट्ठाईस आएगा। एक सौ अट्ठाईस को दो से भाग करेंगे तो चौंसठ आएगा। चौंसठ को दो से भाग करेंगे बत्तीस आएगा। बत्तीस को दो से भाग करेंगे तो सोलह आएगा। सोलह को दो से करोगे आठ आएगा। आठ को दो से तो चार आएगा, और चार को तुम दो गुणा दो लिख सकते हो। कुछ ज्यादा तो ना लिख दिए न? देखा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना, ए एटी ज्यादा हो रे दादा, देख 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 देख। आप फिर से देखो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, सही है ना? सही है ना? गिन लीजिए कितना हुआ, तीन, अबे रुक जाना, तीन, यहाँ तक तीन, यहाँ तक छः आठ, सही है ना? हाँ, और किसी को कोई दिक्कत नहीं ना इसमें? चलो आगे। तो भैया इनके जोड़ा बनाओ सभी लोग, चला दो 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 दो, तो ये हो जाएगा एक, दूसर के जोड़ा फिर दो, तीसर के फिर तीन, चौथे फिर चार, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, आंसर कितना आया सोलह। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? तो ये है क्या वर्गमूल करने का बिल्कुल बेसिक वाला तरीका। और इनका जो है फैक्टर कैसे निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड, वो मैं आपको अभी पीछे की भी वीडियो में बता चुका हूं, अभी जस्ट क्लास में आज भी बताया था, है ना भैया? देखो ये बताया था ना, ऐसे इनका फैक्टर निकालते हैं जो यहाँ लिखा गया इसके अंदर में। तो कोई बड़ी संख्या बताओगे जिसका वर्गमूल करें? एनीवन कोई बड़ी संख्या बताओगे? चलो बड़ी संख्या में ले आया हूं, ग्यारह सौ छप्पन का वर्गमूल। जल्दी करो भाई, पहला ऑप्शन है हमें, कहाँ लिखी? यही लिख लिया चुप्पे से। पहला ऑप्शन इकतीस, दूसरा तैंतीस, तीसरा बत्तीस या चौंतीस। जिनको वर्ग याद होगा वो फटाक दे आंसर बता देंगे, चटाक दे आंसर आ जाएगा। चलो रूही जोशी, दिवाली बाद रेगुलर चलने लगेगा, बाकी टेलीग्राम पे संपर्क करिए। बहुत अच्छा, चलिए इनका वर्गमूल कैसे करेंगे आइए देखते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस संख्या का जो दी गई है इसका करेंगे अभाज्य गुणनखंड। अभाज्य गुणनखंड इधर साइड में कर ले भैया, ग्यारह सौ छप्पन। तो प्रथम दृष्टया आप इनको देखेंगे कि क्या ये संख्या दो से फुली डिवाइड है? आप सभी कमेंट में हाँ या ना बताओ। और अगर दो से फुली डिवाइड है तो इसको दो से भाग करने पे क्या आएगा बताइए। मैं कैमरा की बैटरी चेंज करूंगा। कितना मिनट? तीस सेकेंड। बैटरी का को चेंज करूंगा मैं, चार्जर लगा दूंगा आज इसको। चल भैया लग गया, आओ। तो ये दी गई संख्या दो से पूरी तरह से विभाजित है, दो से फुली डिवाइड है। क्यों? क्योंकि इसका अंतिम अंक छः है और कोई भी संख्या जिसका अंतिम अंक जीरो दो चार छः आठ होता है वो पूरी तरह से फुली डिवाइड मानी जाती है। ठीक है, किससे? दो से होती भी है। तो दो से इनको भाग करेंगे कितना आएगा? मैंने पूछा था, कौन कौन बताया है? बहुत अच्छा, इसका आंसर चौंतीस बताया है कोई, ठीक है। दो पंचे दस, दो सात चौदह और दो आठ सोलह। फिर से आप दो से ही भाग करेंगे क्योंकि ये संख्या का लास्ट अंक आठ है और ये दो से पूर्णतः विभाजित है क्योंकि दो का विभाज्यता नियम ऐसा कहता है। तो दो से आप जब पाँच सौ अठहत्तर को भाग करोगे तो दो दूना चार और दो अठे सोलह और दो नौ अठारह। जो दो सौ नवासी आया है ये सभी को अब नहीं आएगा, हर कोई इसको नहीं कर पाएगा क्योंकि मामला फंस गया। तो दो सौ नवासी किससे डिवाइड होगा, ईमानदारी से बताओ। चलो यही लिए तू लोग का कहता हूं कि याद कर लो स्क्वायर, याद कर लो। तेजस्वी कांडे, आपको मैं पांच मिनट के लिए ब्लॉक कर रहा हूं क्योंकि आप कॉपी पेस्ट खूब कर रहे हो। ठीक है, पांच मिनट बाद आना, कॉपी पेस्ट ना करना दोबारा। बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने बेस्ट टीचर माना, उसके लिए थैंक यू। रोहित, दो क्लास चल रही है, आप क्लास चेंज कर करके दोनों में देखिए। कमेंट मॉडरेटर, आप दोनों में देखिए, क्लास चेंज कर करके कुछ देर इसमें देखिए, कुछ देर उसमें देखिए, क्या क्या बवाल मचाया इन लोगों ने।
अनुज कुमार बहुत अच्छा, सुमन कुमार वेरी गुड। तो ये डिवाइड होगा सत्रह से, चूंकि सत्रह का स्क्वायर होता है इसीलिए कहता हूं स्क्वायर याद करो। सत्रह का स्क्वायर होता है, वैसे पगलाओगे एक से लेके सोलह तक कभी नहीं कटेगा। तो ये इसके क्या है, अभाज्य गुणनखंड। इसमें से एक दो बाहर निकलेगा, इसमें से एक सत्रह बाहर निकलेगा, गुणा करोगे चौंतीस आएगा, ये आंसर हो गया। ऐसे थोड़ा लग रहा है तुमको बहुत आसान है। हाँ, कोनो करा दो सौ चौहत्तर होगा। तुम पैदा हुए हो कि आसमान से प्रकट हुए हो? हाँ, तुम पैदा हुए हो कि प्रकट हुए हो? हाँ, गधा कहीं का। चलो भाई हो गया, कोई दिक्कत ना किसी को। कंफ्यूजन बनाते हैं ये, इनको लगता है कि हम कंफ्यूज कर देंगे। चलो आगा आगे भाई, आगे चलो, आगा नहीं मतलब आगे। बारह सौ छियानबे का कर लेंगे, बारह नंबर डाल लो, कुछ भी लिख लो। बारह सौ छियानबे का वर्गमूल क्या होगा? बत्तीस होगा, बयालीस होगा, छत्तीस होगा या तिरालीस होगा? प्रतीक्षा तिवारी जी बताइए, अनुराधा रैदास, यशपाल, प्रतिमा, जवाब दीजिए फटाफट, बहुत जल्दी करें। जो बच्चे अगर इसको डीएलएड वाली लाइव में देख रहे हैं तो वो समझ लें कि डीएलएड का स्पेशल क्लास आज नहीं चल रहा है, लेकिन लेकिन ये उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि उनके सिलेबस में कहीं ना कहीं ये है। तो क्या कह रहे हो आप लोग, आगे बढ़ें। इसका सही आंसर कोई बताया है तो उनका नाम है लखन करण, बहुत अच्छा, छत्तीस बताया इन्होंने। प्रभात कुमार अंबेडकर, विशाल पासवान, ठीक है, रुचि मौर्य, समरीन, ठीक है। इसका आंसर आएगा कितना? वही आएगा छत्तीस।
इसका आंसर छत्तीस आएगा, क्योंकि जिन लोगों को पता है वो जान रहे हैं कि छत्तीस का स्क्वायर करने पर बारह सौ छियानवे आता है। और तुम अगर नहीं जानता हो तो फिर तुम इसी में पगलाओगे। हाँ? तो चल भैया, हम तो बताएंगे तरीका पूरा एकदम स्टार्टिंग से एंड तक। क्या है बारह सौ छियानवे। इसको संख्या को देखिए, प्यार से देखिए, गौर से, ऊपर से नीचे तक। क्या है ये? सम संख्या है, हाँ या नहीं? भाज्य संख्या है, हाँ या नहीं? दोनों का आंसर हाँ। अगर ये सम संख्या है और भाज्य संख्या है तो सम भी है भाज्य भी है, तो क्या होगा पता है आपको? दो से विभाजित होगा। दो से विभाजित करेंगे तो कितना जाएगा? दो छंग बारह, दो चौक आठ और दो अठे सोलह। ठीक है भैया। फिर दो से भाग करिए छः सौ अड़तालीस को, तो दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो चौक आठ, दो एक कम दो, दो छंग बारह, दो दूना चार। फिर दो से भाग करो, दो अठे सोलह, दो एक कम दो। अब देखिए तीन जो इक्यासी है, एट्टी वन, वो दो से डिवाइड नहीं है। क्या है? दो से डिवाइड नहीं है, तो क्या करोगे? तीन से, तीन दूना छः और तीन सते इक्कीस। फिर ये भी तीन से जाएगा तो तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन त्रिका नौ और फिर तीन एक कम तीन। किसी को कोई डाउट? No doubt. चलो देखो आगे, अब इनका क्या करेंगे हम? ऐसे यहाँ पर जितने बार भी डी का डिवाइड हुए उनको इकट्ठा लिखेंगे। लिख भैया फटाफट, चलो आगे बढ़े। तो देखिए वन टू थ्री फोर, कितना? फोर टाइम टू से डिवाइड हुआ है। कितना टाइम? फोर टाइम। और फोर टाइम ही थ्री से भी डिवाइड है। कितना? Four time.
आप इनका पेयर बनाएंगे यानी जोड़ा बनाएंगे। तो देखो एक जोड़ा, दो जोड़ा, तीन जोड़ा, चार जोड़ा। पहले जोड़ा से एक दो बाहरे आवा, दूसर के से एक दो, एमा एक तीन, एमा एक तीन, <coughs> दो दूना चार, तिहाई बारह, तिहाई छत्तीस। ये आंसर आया। ये है वर्गमूल करने का तरीका। क्या है? वर्गमूल करने का तरीका। राहुल गुप्ता जी बिल्कुल कॉन्फिडेंस आएगा। जिनको गणित में कुछ नहीं आता हम उन्हीं को सिखाते हैं, जिनको आता है वो तो बहुत जगह जाते हैं, सिखाते हैं। यशपाल समझ में आ रहा है? अजय सिंह, विशाल पासवान, समरीन सैनी, लक्ष्मी देवी, सबको आ रहा है? तो अब हम कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। उसके पहले ऐसे कैंडिडेट जिनको गणित में कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल सुलमटा सन्नाटा है, अगर उनको लगता है कि जीरो का आविष्कार सिर्फ उन्हीं को नंबर देने के लिए हुआ है, तो इसे आप गलत सिद्ध कर सकते हैं PVR Study की नई बैच के साथ। जिसमें दिवाली ऑफर में आपको नब्बे परसेंट तक का छूट मिल रहा है। पूरे वन ईयर की फीस जो वन ट्रिपल नाइन है उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको फाइव हंड्रेड पे करके मिल रहा है, यानी आपको वन फोर नाइन नाइन का छूट मिल रही है। पंद्रह सौ रुपए की छूट मिल रही है, सिर्फ पांच सौ रुपए लग रहा है पूरे एक साल। एक साल बहुत टाइम होता भैया, एक साल बहुत समय होता, बारह महीना होते हैं। आजकल की इतनी महंगाई में बारह महीने सिर्फ पांच सौ रुपए में पढ़ाना बहुत बड़ी बात है, समझ रहे हैं ना। वहीं दो साल के लिए ओनली वन थाउजेंड लगभग समथिंग ट्रिपल नाइन, दो साल के लिए भी इसमें ऑप्शन है, ऐप में जाएंगे मिल जाएगा, ठीक है। डेढ़ साल के लिए ओनली सिक्स नाइन नाइन, यानी आप भी पढ़ो, आपका छोटका भैया वो पढ़े, और जो जोड़े वाले हैं हस्बैंड वाइफ दोनों पढ़े, एक साल आप पढ़ो एक साल वो पढ़े। जल्दी करें, इसमें दिवाली ऑफर सिर्फ दिवाली के पहले ही खत्म हो जाएगा। नंबर पे संपर्क करिए, नीचे नंबर स्क्रीन पे चल रहा है अगर आप इच्छुक अभ्यर्थी हैं। चलें आगे बढ़ें। तो किसी को कुछ कहना है, एनीथिंग कुछ कहना चाहते हो? कोई हिल रहा है, मेरा हाथ वाथ चल रहा है ना? चलो ठीक है, तो <coughs> अब प्रैक्टिस करेंगे। अब प्रैक्टिस ये बताइए, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं बताओ? तीन प्रकार के, पांच, छ, दो। प्रैक्टिस ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन से शुरू करो, अच्छा लगेगा। अगर बीस में ए सही है तो आप कमेंट में ट्वेंटी ए लिखेंगे, अगर डी सही है तो ट्वेंटी डी लिखेंगे। जल्दी करें। भूपेश समझ में आ रहा है? सुमन कुमार सत्या, कुछ कहना है किसी को? नहीं ना? चल भाई आगे बढ़ूं। गुड गुड वेरी गुड। चल चल भाई चल भाई चल भाई आगे बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो। त्रिभुज होते हैं तो छह प्रकार के, <clears throat> छह प्रकार के होते हैं। अगर सिर्फ ऐसे क्वेश्चन है, भुजाओं के आधार पे तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के कोणों के आधार पे होते हैं। अगर यहाँ पूछता कि भुजा के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार कहते हैं आप। अगर पूछता कोण के आधार पर कितने प्रकार होते हैं तो आप तीन प्रकार बोलते, लेकिन सिर्फ पूछा है कितने प्रकार के होते हैं तो आप छह प्रकार बताएंगे। ठीक है, आप तीन नहीं बताओगे। आगे नेक्स्ट ट्वेंटी वन, ये बताइए कि अंडर रूट नौ और प्लस अंडर रूट, समझना है यहाँ पे बत्तीस और यहाँ पर पांच है, ये संख्या है। इसको जितने लोग बता लेंगे हम मान लेंगे कि आपको गणित आने लगी है। पहला ए परमीय, बी अपरमीय। ये बत्तीस को ध्यान देना, ये ऐसे है, कंफ्यूजन में ना जाना। यहाँ पे पांच है, घात पांच है इसकी। प्रिया शुक्ला, रागिनी, यशपाल यादव, नहीं बिल्कुल नहीं भर सकते हो।
आकाश सर कह रहे हैं नमस्कार, मैं आपका बहुत आभारी हूँ, हम आपके मैथ में एक जीरो थे, आपके फ्री basic math अटेंड किया, आज अच्छे से गणित कर पाते हैं। आकाश जी आपसे विनम्र निवेदन है और उम्मीद है कि आप स्वीकार करेंगे अगर इतना कुछ आपने सीखा है। आप अपना फोन लेकर के ऐसे करेंगे, ऐसे, और एक वीडियो बनाएंगे ये जो आपने बात कहा, ठीक है। और इसको अगर हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे भेजेंगे, याद रहे फोन आपको ऐसे करना जैसे मैंने किया, ऐसे नहीं करना है। अगर आप अपना इस फीडबैक को बना के एक वीडियो में भेजेंगे तो लाखों बच्चे देखेंगे, और ऐसे लोग जिनकी उम्मीद नहीं है अब मैथ सीखने की, जो हो चुके हैं पैंतीस साल के, वो भी जिंदगी में कुछ कर पाएंगे। मोटिवेशन बहुत जरूरी है, ठीक है। तो उम्मीद है नीचे स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप जरूर भेजेंगे, ठीक है, जरूर बना के वीडियो भेजिएगा। तो ये परिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या है, देखो कैसे, इसका वर्गमूल तीन आएगा और इसका आप पांच घात वाला वो बनाओगे, हाँ दो आएगा। कैसे देखो भाई, पांच घात है उसकी करड़ी की, तो पांच पांच का जोड़ा बनेगा, पांच पांच का जोड़ा बनेगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, तो एक का दो आएगा। इसे पंचमूल आप कह सकते हो, क्या कहोगे, पंचमूल निकलेगा, ठीक है। सभी मेरी बात को समझ पाए? तो अभी सड़सठ बच्चे जुड़े हैं, केवल सड़सठ दो लाइव सेशन में, बढ़िया है। तो इस चीज से धोखा ना खाना कहीं मैथ में, क्योंकि वो ना तो पूर्ण वर्ग संख्या है ना पूर्ण घन है, फिर भी संख्या परिमेय हो रही है। क्वेश्चन नंबर बाईस, जीरो पॉइंट फाइव के ऊपर बार लगा है, धन है नौ, ये परिमेय है कि अपरिमेय है? बता भैया। ट्वेंटी टू में ए है कि बी है? क्या कह रहे हो, ए या बी? प्रैक्टिस क्वेश्चन हो रहा है, अब तक मैं पढ़ा दिया था जो पढ़ाना था, पढ़ा दिया था। क्वेश्चन का आंसर ऐसे देंगे आप, ट्वेंटी टू ऐसे लिखेंगे, ट्वेंटी टू ए या ट्वेंटी टू बी, ये तरीका है, बाकी और कोई तीसरा कुछ नहीं लिखेगा। ध्यान से देखिए, आपके काम का चीज है स्क्रीन पे।
हाँ पंचमूल मीन्स नहीं समझ रहे हैं जो लोग, अभी बताता हूँ, रुको बताता हूँ। ये परिमेय संख्या है, इसका आंसर ये परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि इसका जो मान है आप हल करोगे तो पाँच बटा नौ आएगा। जब मैथ पढ़ोगे तो आगे बताएंगे। इनको इसमें क्या करोगे, हल करोगे, एक एक कम पंचे पाँच नौ नौ इक्यासी, पाँच धन इक्यासी नौ, <coughs> छियासी बटा नौ आएगा, परिमेय संख्या होगा ना। ये पंचमूल वाला कहाँ गया उसको देखो भैया ऊपर ना, चलो देखो बताता हूँ। देखो यहाँ पे समझो मेरी बात, समझो यहाँ पे, जैसे ये पहला, यहां पर अगर मैंने संख्या ले लिया नौ, ठीक है, यहां पर लिख दिया तीन, सॉरी तीन नहीं दो, दो लिख दिया या कुछ नहीं लिखा, तो इसका मतलब जानते हो, इसका मतलब हम इसका जो भी मतलब अभाज्य गुणनखंड करेंगे उसमें दो दो का जोड़ा बनेगा। क्यों? क्योंकि इसकी घात दो है, जितनी घात रहेगी उतने उतने के जोड़े बनाते हैं, तो इसका आंसर तीन आएगा वर्गमूल, ठीक है। समझना है यहाँ पे, अगर हमने यहाँ लिख दिया सत्ताईस और यहाँ पर लिख दिया तीन, तो इसका मतलब यहाँ पर हम इसका अभाज्य गुणनखंड करके तीन तीन का जोड़ा बनाएंगे, क्योंकि घात तीन है, समझते जाना अभी, तीन तीन का जोड़ा बनाएंगे ये, तो इसका आंसर आएगा तीन, समझते जाना अभी। हम्म? <coughs> अब इसमें अगर हम तीन से और गुणा कर दें तो इक्यासी आ जाएगा ना, इक्यासी। तो अगर हम यहाँ पे लिखें इक्यासी और यहाँ पे लिखें चार, चार लिखे वहां, तो जानते हो क्या होगा फिर भाई साहब, इनके हम चार चार का जोड़ा बनाएंगे। अब ये आपने आज तक नहीं पढ़ा ना, यहाँ पे घात चार लगी है ना, तो यहाँ पे हम चार चार का जोड़ा बनाएंगे, तो ये आपका कितना आएगा, तीन आएगा आंसर। सामान्य तरीके से अगर इक्यासी का वर्गमूल करोगे तो चार आ, नौ आता है ना, <coughs> ठीक है। तो यहाँ पे वर्गमूल नहीं हो रहा है, ठीक है, जितनी यहाँ घात होती है उतने उतने के जोड़े बनते हैं।
किसी को कोई दिक्कत ना, कोई परेशानी नहीं? इसी तरीके से एक और आपको बता देता हूं, देखो अभी, देखो भाई, देखो देखो अभी जैसे मैंने बत्तीस का निकाला था उसको भी देख लो। बत्तीस ऐसे था, बत्तीस था ऐसे, यहां पर घात पांच थी, इसका मतलब हम बत्तीस के अभाज्य गुणनखंड करेंगे और पांच पांच का जोड़ा बनाएंगे, ठीक है। पांच पांच के जोड़े बनेंगे, दो और तीन के नहीं बनेंगे। देखो ये पांच पांच के जोड़े, तो इसका फाइनल आंसर सिर्फ दो आएगा बस, वर्गमूल या घनमूल नहीं निकल रहा वहां पे। सभी को समझ में आ गया, उम्मीद है किसी को कोई प्रकार का डाउट नहीं है। रुचि मौर्य समझ में आया? अजय सिंह आपको भी आया? किसी को कुछ कहना है तो बता दो फटाफट, चलो। कोई दिक्कत ना किसी को? महिमा शुक्ला आया समझ में? प्रिया शुक्ला, गीता वर्मा, यशपाल यादव, रागिनी प्रजापति, सभी को आ गया ये बात समझ गए? आगे बढ़े।